Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम B.Ed Entrance Exam की हिंदी के अ, 2015 के प्रीवियस पेपर के बारे में बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्साह किस रंग रस का स्थायी भाव है? ऑप्शंस है रौद्र रस, अद्भुत रस, वीर रस या फिर बीभत्स रस। तो फ्रेंड्स, उत्साह रस, अ, स्थायी भाव होता है वीर रस का, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, का का उच्चारण स्थान क्या है? तालु, कंठ, दंत या फिर ओष्ठ। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें का के उच्चारण स्थान की, तो फ्रेंड्स का बोला जाता है कंठ से, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मीठा का विलोम क्या होगा? फीका, कड़वा, तीखा या फिर नमकीन। तो फ्रेंड्स, मीठा का विलोम शब्द होता है कड़वा, जबकि फीका होता है यहाँ पे अ, तीखा, नमकीन, ये इसका विलोम शब्द नहीं है। अ, इसका विलोम शब्द जो बिल्कुल करेक्ट बैठेगा वो होगा कड़वा। नेक्स्ट है, उसने कहा था कि लेखक हैं धूमिल, प्रेमचंद, नागार्जुन या फिर चंद्रधर शर्मा। तो फ्रेंड्स, उसने कहा था कि लेखक हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश पाताल एक कर देना का क्या अर्थ होता है? झूठ बोलना, धोखा देना, बड़ी-बड़ी बातें करना या फिर कड़े कठिन परिश्रम करना। तो फ्रेंड्स, आ, आकाश पाताल की बात करें तो वो तब यूज किया जाता है जब कोई पर्सन बहुत मेहनत करे। आ, हम बोलें कि उसने तो आकाश पाताल एक कर दिए, इतनी मेहनत करी थी, तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा, कठिन परिश्रम करना। नेक्स्ट है, शुभागमन में संधि है, यण, गुण, अयादि, अ, हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है वो है दीर्घ। तो हमें बताना है जो शुभागमन में जो संधि है वो कौन सी है। तो फ्रेंड, शुभागमन में जो यहाँ पे संधि यूज की गई है वो है दीर्घ संधि, तो ऑप्शन डी है यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, स्पुतनिक किस भाषा का शब्द है? अंग्रेजी, जापानी, रूसी या फिर तुर्की। तो फ्रेंड्स, स्पुतनिक जो हमारा, अ, शब्द है ये हमारा रूसी भाषा से लिया हुआ है, तो ये रूसी शब्द है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बहुव्रीहि समास की कि बहुव्रीहि समास क्या है? त्रिभुज है, राजपूत है, प्रतिदिन है या फिर चक्रपाणि है। तो फ्रेंड्स, बहुव्रीहि समास होता है हमारा चक्रपाणि। नेक्स्ट है, संयुक्त व्यंजन है ए, श, ज्ञा या फिर ड़ा। तो फ्रेंड्स, संयुक्त व्यंजन शब्द होते हैं हमारा ऑप्शन सी क्या, ये संयुक्त व्यंजन शब्द है।
ये हमारा बना है या एंड क्या जो हमारा बना है जा और या से, तो इसलिए यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट है, जो किसी नियम का पालन ना करे कहलाता है अभद्र, उच्छृंखल, अनुशासनहीन या फिर दुष्ट। तो फ्रेंड्स जो किसी नियम का पालन ना करे वह शब्द कहलाता है उच्छृंखल, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। फ्रेंड्स अगर आ, कोई भी यहाँ पे वर्ड बोलने में थोड़ी अगर गलती हो रही हो तो I am really sorry, क्योंकि हिंदी मेरा मेन सब्जेक्ट नहीं है। तो अगर मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं हिंदी में भी वीडियो अपलोड करूँ कि वीडियो प्रीवियस पेपर में हिंदी से किस तरह से क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसलिए मैं इस वीडियो को शूट कर रही हूँ। लेकिन अगर किसी भी वर्ड में लगता है कि मैं उसको ठीक से प्रोनाउंस नहीं कर पा रही हूँ तो I am really sorry. Next है, उचित विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति करें। उत्थान के लिए श्रम करना पड़ता है, डैश अपने आप हो जाता है, तो हमें यहाँ पे आप वर्ड फिल करना है। उत्थान के लिए तो हमें श्रम करना पड़ता है, डैश अपने आप हो जाता है, तो वो क्या है? ह्रास, ध्वंस, विनाश या फिर पतन। तो फ्रेंड्स आप इससे भी अंदाजा लगा सकते हैं, उत्थान का आप अपोजिट ले लीजिए तो वो यहाँ पर होगा। तो उत्थान के लिए तो क्या करना पड़ता है, हमें मेहनत करनी पड़ती है, श्रम करना पड़ता है, और क्या अपने आप हो जाता है, तो उत्थान का होता है पतन, अपोजिट। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा, पतन। नेक्स्ट है, कौन सा एक शब्द श्रृंखला में नहीं है? ऑप्शन है हमारे तड़ित, यामिनी, चपला या चंचला। तो बताइए फ्रेंड्स इसमें से कौन से ऐसे शब्द हैं जो कि यहाँ पर हमारे आ, अलग हैं, हम बोल सकते हैं कि वो किसी से भी मैच नहीं करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे बात करें कि ये हमारा यहाँ पे मैच नहीं होता है, तो फ्रेंड्स ये हमारा तड़ित, यामिनी, चपला, चंचला ये हमारे बिजली के दे रखे हैं पर्यायवाची शब्द, जिसमें कि यामिनी हमारा नहीं है, जबकि तड़ित, चपला और चंचला हमारे बिजली के पर्यायवाची शब्द हैं। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिंदी वाक्य में पदक्रम किस प्रकार होता है? कर्ता कर्म क्रिया, कर्ता क्रिया कर्म, कर्म कर्ता क्रिया या फिर क्रिया कर्ता कर्म। तो फ्रेंड्स हिंदी के वाक्य के अनुसार पद बताएं तो ये होता है हमारा कर्ता कर्म एंड क्रिया। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मोहन अपने कार्य में दक्ष है, मैं रेखांकित शब्द का सही आ, हमें विकल्प चुनना है। चतुर है, चालाक है, प्रवीण है या फिर पूर्ण है। तो फ्रेंड्स बताना है दक्ष का यहाँ पे क्या मतलब है। मोहन यहाँ पर अगर हम देखें दक्ष का समानार्थी शब्द तो फ्रेंड्स वो है यहाँ पे प्रवीण। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, मोहन अपने कार्य में प्रवीण है। नेक्स्ट है, जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे कहते हैं अकर्मक, सकर्मक, द्विकर्मक या फिर पूर्णकालिक। तो फ्रेंड्स जिस क्रिया पर फर्म फल कर्म पर पड़ता है उसे हम क्या कहते हैं, ये हम यहाँ पे पता लगाएं। तो फ्रेंड्स जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे हम सकर्मक क्रिया कहते हैं। तो ऑप्शंस भी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, संयोजिका में प्रयुक्त प्रत्यय है का, आ, अकहा, इकहा। तो फ्रेंड संयोजिका में जो प्रयुक्त प्रत्यय होता है वो है आ और मूल शब्द संयोजक है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन यहाँ पे बी हमारा राइट आंसर है आ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है? अनार, अपार, अकाल या फिर अखाद्य। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें उपसर्ग की तो अनार शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है, अन्य सभी शब्दों में आ उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। फ्रेंड्स अगर आपको उपसर्ग देखनी है तो आप सबसे पहले ये देख लिया कीजिए कि यहाँ पर आप उस वर्ड को जब तोड़ेंगे तो उनका अलग-अलग मीनिंग होना चाहिए। जैसे कि अ प्लस पार अलग-अलग मीनिंग है, आ प्लस काल, आ प्लस खाद्य, जबकि आ प्लस नार का कोई मीनिंग नहीं होता, जबकि पार, काल, खाद्य का मीनिंग होता है। नेक्स्ट है, कालिंदी कूल कदम्ब की डारन में अलंकार है, श्लेष, उपमा, अनुप्रास या रूपक। तो फ्रेंड्स कालिंदी कूल कदम्ब की डारन में का वर्ण की आवृत्ति बार बार हुई है, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, देवनागरी लिपि में कितने वर्ग हैं? चार, सात, पांच या फिर नौ। तो फ्रेंड्स अगर देवनागरी लिपि में बात करें तो पांच वर्ग हैं। ये पांच वर्ग होते हैं, का वर्ग, चा वर्ग, रा वर्ग, ता वर्ग एंड पा वर्ग। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा जो राइट है, सॉरी, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग एंड पा वर्ग। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी पांच। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी बोलने की योग्यता है? शुद्धवर्तनी, सुलेख, ऋतुलेख या फिर आशुलेख। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ बात करें शुद्ध वर्तनी बोलने की योग्यता की तो सुलेख, ऋतुलेख और आशुलेख ये सभी संबंधी लेखन संबंधी योग्यताएं हैं, जबकि बोलने की योग्यता होती है शुद्ध वर्तनी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मुंह में राम बगल में छुरी लोकोक्ति का क्या अर्थ है? ऊपरी मित्रता, मन में शत्रुता, ईश्वर के नाम पर छलना, चालाकी करना या फिर राम का नाम पापी भी ले सकता है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें मुंह पे राम बगल में छुरी लोकोक्ति का अर्थ तो उन लोगों पर चरितार्थ होता है जो ऊपरी भाव से तो मित्रता प्रदर्शित करते हैं लेकिन उनके अंदर शत्रु का भाव होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है, ऊपरी मित्रता मन में शत्रुता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मात्रिक छंद है?
दोहा, चौपाई, रोला या फिर ये सभी। तो फ्रेंड्स दोहा दोहा, चौपाई और रोला तीनों ही मात्रिक छंद के उदाहरण हैं। जिन छंदों में मात्राओं की गणना की जाती है, वे मात्रिक छंद कहलाते हैं। जैसे दोहा में विषम चरणों में तेरह तेरह मात्राएँ तथा सम चरणों में ग्यारह ग्यारह मात्राएँ होती हैं, जबकि चौपाई के प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएँ होती हैं और रोला में कुल चौबीस मात्राएँ होती हैं। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है, ये सभी। नेक्स्ट है, ग्रामीण शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? उल, इल, ईन या फिर ईम। तो फ्रेंड्स ग्रामीण शब्द में प्रत्यय की बात करें किसका हुआ है तो ग्रामीण में हुआ है ग्राम प्लस ईन। तो यहाँ हमारा ईन वर्ड करेक्ट होगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जिसकी चिंता ना की जा सके के लिए एक शब्द, अचिंत्य, चिंतनशील, चिंतामणि या फिर चैतन्य। तो फ्रेंड जिनकी चिंता ना की जा सके वो होता है अचित अचिंत्य। तो फ्रेंड्स ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, आकर्षक का विपरीतार्थक शब्द क्या है? संकर्षक, विकर्षक, प्रकर्षक या फिर अनाकर्षक। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें आकर्षण की अर्थात खिंचाव का विपरीतार्थक विकर्षक अर्थात लगाव होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा राइट ऑप्शन है इसका अगर हम बात करें आकर्षण का विपरीतार्थक की, तो फ्रेंड्स राइट आंसर है हमारा विकर्षण। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा सिंह का पर्यायवाची नहीं है? शार्दूल, मृगेंद्र, केशी या फिर तड़ित। तो फ्रेंड्स बताना है इसमें हमें सिंह का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है। तो फ्रेंड्स अगर सिंह के पर्यायवाची की बात करें तो सिंह के पर्यायवाची होते हैं केसरी, मृगराज, मृगेंद्र, केहरी, व्याग आदि। इसके साथ ही केसरी, शार्दुल और वनराज भी सिंह के पर्याय होते हैं। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स तड़ित जो है ये वो है हमारा बिजली का पर्यायवाची। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, नीलांबर किस समास का उदाहरण है? तत्पुरुष, द्विगु, द्वंद्व या बहुब्री। तो फ्रेंड्स ये हमें बताना है नीलांबर किसका समास, किस समास का उदाहरण है। तो फ्रेंड्स नीलांबर जिसका अर्थ होता है नीला है अंबर जिसका यानी कि अर्थात कृष्ण। यहाँ पर श्री कृष्ण एक अन्य अर्थ की प्रधानता का बोध हो रहा है, अर्थात नीलांबर बहुब्री समास है। इसमें नीला और अंबर दोनों में से कोई भी पद प्रधान नहीं है, बल्कि पूरा ही पद आ, किसी अन्य पद श्री कृष्ण का विश्लेषण है, विशेषण है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। फ्रेंड्स किसी भी वर्ड को यहाँ पे प्रोनाउंस करने में कोई मिस्टेक हो रही हो तो I am really sorry. Next है, यह किताब रमेश को दे दो, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक है, विभक्ति है, संप्रदान, अधिकरण, करण या फिर कर्म। तो फ्रेंड्स बताना है ये किताब रमेश को दे दो शब्द में प्रयुक्त कारक विभक्ति कौन सी है। तो फ्रेंड्स यह किताब रमेश को दे दो में इस वाक्य में आया परसर्ग को कर्म कारक विभक्ति का चिन्ह है, अतः यहाँ पे कर्म कारक विभक्ति है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शब्द में अयादि संधि है? यद्यपि, अन्वेषण, नायक या फिर सदैव। तो फ्रेंड्स बताएँ यहाँ पर अगर हम अयादि संधि के बारे में, तो फ्रेंड्स अयादि संधि में आता है ए, आई, ओ, औ के बाद कोई भिन्न स्वर आता है तो वो है अयादि संधि कहलाता है। जैसे कि ए का आय, आई का आय, ओ का अव और औ का आव हो जाता है। इसलिए फ्रेंड्स यद्यपि संधि में हम बात करें, यद्यपि यदि प्लस इपी ई प्लस आ, यानी कि ऋण संधि का उदाहरण है। अन्वेषण अनु प्लस एषण यानी कि ओ प्लस ए, ये भी यण संधि का उदाहरण है। नायक ने प्लस अकहा, ए के बाद स्वर आ, आ, आ रहा है, इसलिए फ्रेंड्स ये अयादि संधि है। और अगर फोर्थ ऑप्शन की बात करें सदैव सदा प्लस एव आ प्लस ए, ये वृद्धि संधि है। तो फ्रेंड्स हमारा जो राइट आंसर है अयादि संधि का वो है ऑप्शन सी नायक कहा। नेक्स्ट है मोहन उठकर बाहर जाओ फूल ले आओ, इस वाक्य में बाहर किस प्रकार का शब्द है? संज्ञा, विशेषण, अव्यय या फिर क्रिया विशेषण। तो फ्रेंड्स मोहन उठकर बाहर जाओ फूल ले आओ, इस वाक्य में बाहर एक अविकारी शब्द है। अविकारी शब्दों को अवयव भी कहते हैं। अवयव शब्दों के अन्य उदाहरण हो सकते हैं जैसे कि भीतर, आगे, पीछे, धीरे धीरे, तीव्र इत्यादि। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें इसके राइट आंसर की, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी अव्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यह आम मीठा है, इस वाक्य में मीठा कौन सा विशेषण है? विशेष्य, सार्वनामिक, विधेय विशेषण या फिर प्रविशेषण। तो फ्रेंड्स यह आम मीठा है, यहाँ मीठा एक विधेय विशेषण है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी विधेय विशेषण। नेक्स्ट है सरल विशेषण से भाववाचक संज्ञा निर्मित शब्द है। सरला, सरलता, सरलीय या फिर सरलाभ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करें सरल शब्द में ता प्रत्यय जोड़कर सरलता एक भाववाचक संज्ञा बनाई जा सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी सरलता। नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा एक पुर्तगाली भाषा का शब्द है? ऑप्शन है हमारे पिस्तौल, रेल, चेहरा, आदमी। तो फ्रेंड्स पिस्तौल विदेशी शब्द अर्थात पुर्तगाली शब्द है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। बिहारी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती? मैथिली, मगही, भोजपुरी, अवधी। तो फ्रेंड्स मैथिली, मगही, भोजपुरी सभी बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्या हो गया? मैथिली हो गया, मगही हो गया और हो गया हमारा भोजपुरी। तो यहाँ पे जो नहीं आता है ये पूछा गया है, तो वो है ऑप्शन डी अवधी बिहारी हिंदी के अंतर्गत नहीं बोली जाती।
मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का अर्थ है आग तापना, घूस देना, मुक्का लगाना या फिर धाक जमाना। तो फ्रेंड्स मुट्ठी गर्म करने का अर्थ है घूस या किसी को रिश्वत देना। तो फ्रेंड्स ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम आ जाते एक बार, कितनी करुणा कितने संदेश, पथ में बिछ जाते बन पराग। इस पंक्तियों में कौन सा रस सृजित होता है? श्रृंगार रस, वीर रस, अद्भुत रस या फिर बीभत्स रस। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें इन पंक्तियों की, तो इन पंक्तियों में उत्पन्न भावों को ये दर्शा रहे हैं कि इसमें एक व्यक्ति की, के किसी प्रिय व्यक्ति के विरह में ये पंक्तियां कही गई हैं, तो इसके अंदर वियोग रस आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम इनके राइट आंसर की बात करें कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए श्रृंगार रस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्चतम में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तर, तम, दार या फिर इया। तो फ्रेंड्स बात करें उच्चतम में, तो इसको अगर हम दो पार्ट्स में डिवाइड करें तो वो होगा उच्च प्लस तम। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी तम। नेक्स्ट है, करने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होगा? मुमूर्षा, बुभुक्षा, जिज्ञासा या फिर चिकित्सा। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पे करने की इच्छा के लिए एक शब्द, तो वो है हमारा चिकित्सा। तो फ्रेंड्स ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यहाँ पे हमें विपरीतार्थक शब्दों को बताना है कि इसमें से विपरीतार्थक शब्द कौन-कौन से हैं। तो ऑप्शन है, क्वेश्चन है हमारा अवनी, ऑप्शन से अंबर, तारे, समुद्र, पर्वत। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें अवनी के विपरीतार्थक शब्द की, तो वो है हमारा अंबर। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है अंतर्द्वंद्व, तो ए, इसका ऑप्शंस है बहिर्द्वंद्व, द्विहिंदा, अद्वैत या द्विंद। तो फ्रेंड्स बात करें यहाँ पे अंतर्द्वंद्व की, तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो है बहिर्द्वंद्व। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। I am really sorry friends अगर यहाँ पे प्रोनाउंस करने में मेरे को गलती हो रही है तो, क्योंकि हिंदी मेरा मेन सब्जेक्ट नहीं है, मैं कॉमर्स स्टूडेंट हूँ, लेकिन आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि मैं हिंदी के भी पेपर को यहाँ बताऊँ, तो मैं इसलिए यहाँ पे आपको ये डिस्कस कर रही हूँ। ये 2015 का प्रीवियस पेपर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द नहीं है? कलाधर, रजनीश, मयंक या फिर बेहग। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम चंद्रमा के पर्यायवाची शब्द की बात करें तो चंद्रमा के डिफरेंट पर्यायवाची शब्द हैं, जैसे कि चांद, चंद्र, हिमांशु, सुधांशु, सुधाकर, मयंक, शशि, सारंग, निशाकर, निशापति, इस तरह के डिफरेंट बहुत सारे इसके पर्यायवाची शब्द हैं अगर हम बात करें चंद्रमा की। लेकिन अगर हम इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बात करें कि इसका जो पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो वो है ऑप्शन डी विहग। विहग इसका पर्यायवाची शब्द नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। लोकनायक में कौन सा समास है? तत्पुरुष, द्विंग, द्वंद्व या अव्ययी भाव। तो फ्रेंड्स बात करें लोकनायक में तो इसका अर्थ है लोक के नायक, संबंध तत्पुरुष समास। संबंध तत्पुरुष समास में दो पद के मध्य का की के का संबंध बताया जाता है। इसलिए यहाँ पर हमारा जो अगर हम बात करें इसमें कौन सा समास है तो वो है यहाँ पर तत्पुरुष समास। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होता है? हस्ताक्षर, समाचार पत्र, चिड़िया या तिजोरी। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे बहुवचन में बात करें तो बहुवचन का जो शब्द है वो है हस्ताक्षर, जो कि बहुवचन में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, नमस्कार में निम्न में से कौन सी संधि है? विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, यण स्वर संधि या फिर दीर्घ स्वर संधि। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर है नमस्कार में नमः प्लस कारः, तो यहाँ पे विसर्ग संधि है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा राइट आंसर है, विसर्ग संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम अपना हिसाब थोड़ा थोड़ा कर चुकता कर लो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? संयुक्त क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण या स्थानीय क्रिया विशेषण। तो फ्रेंड्स अगर यहाँ पे बात करें थोड़ा थोड़ा में कौन सा विशेषण है, यहाँ पे जो मेन वर्ड है वो है थोड़ा थोड़ा। तो इस वाक्य में अगर हम बात करें विशेषण की फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो विशेषण है वो है परिमाणवाचक, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो फ्रेंड्स ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, आप आजकल कहाँ हैं, इस वाक्य में आप कौन सा सर्वनाम है? निजवाचक, प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक या फिर संबंधवाचक। तो फ्रेंड्स बात करें आप आजकल या कहाँ हैं, इसमें कौन सा है, तो यहाँ पर है निजवाचक सर्वनाम। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, विजयादशमी कौन सी संज्ञा है? भाववाचक, जातिवाचक, समूहवाचक या फिर व्यक्तिवाचक। तो फ्रेंड्स विजयादशमी की बात करें तो ये है विजय के रूप में मनाई जाने वाली दशमी तिथि। तो यहाँ जो इसमें संज्ञा प्रयुक्त हुई है वो है व्यक्तिवाचक। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, धरित्री का तद्भव रूप क्या होगा? धरती, भूमि, धरा या फिर धर। तो फ्रेंड्स बात करें अगर हम यहाँ पे धरित्री के तद्भव रूप की तो वो है धरती। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हिंदी भारत के कितने राज्यों की राजभाषा है? नौ राज्यों की, दस, तेरह या फिर पंद्रह। तो फ्रेंड्स हिंदी हिंदी भारत के दस राज्यों में राजकीय भाषा के रूप में प्रयोग की जाती है। इन दस राज्यों में जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान आदि प्रमुख हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है, जो कि है दस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत के प्रमुख अवयव हैं, सॉरी भाषा के प्रमुख अवयव हैं। वर्ण, शब्द, पद, वाक्य, वर्ण, शब्द, अनुच्छेद, वाक्य, शब्द, वाक्य, वर्ण, विचार या फिर वर्ण, शब्द, वाक्य और भाषण। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें भाषा के अवयवों का क्रम की, तो फ्रेंड्स वर्णाक्षर, शब्द, पद और वाक्य, ये यहाँ पर वर्णाक्षर को फ्रेंड्स हम वर्ण भी बोलते हैं, तो ये इसका अवयव है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है, वर्ण, शब्द, पद एवं वाक्य। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पहचान का तत्सम शब्द है। ऑप्शंस हैं प्रत्यभिज्ञान, प्रज्ञान, अभिज्ञान या फिर अवधान। तो फ्रेंड्स हम बात करें पहचान के तत्सम शब्द की, तो वो है प्रत्यभिज्ञान। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्रभुत्व का तद्भव शब्द है। ऑप्शंस हैं पहचान, पहुंच, गुरुत्ता, गुरुत्व। तो फ्रेंड्स बात करें प्रभुत्व के तद्भव वर्ड की, तो इसका तद्भव शब्द है पहुंच। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, बहनोई शब्द का तत्सम है, यानी कि हमें बताना है बहनोई का तत्सम कौन सा शब्द है। ऑप्शंस है बहन उई, बहन पति, भगिनीपति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स बहनोई का शब्द का तत्सम शब्द है वो है भगिनीपति। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वृश्चिक शब्द का तद्भव रूप है बिच्छू, षड़पद, बर या फिर भ्रमर। तो फ्रेंड्स वृश्चिक शब्द का जो तद्भव रूप है वो है बिच्छू से। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? अव्यय और क्रिया विशेषण में कोई अंतर नहीं होता। बी अव्यय अविकारी होते हैं। सी सभी अव्यय क्रिया विशेषण नहीं होते या फिर डी क्रिया विशेषण अविकारी होते हैं। तो फ्रेंड्स बात करें इसमें से कि कौन सा सही नहीं है, तो वो है अव्यय और क्रिया विशेषण में कोई अंतर नहीं होता, जबकि फ्रेंड्स अव्यय और क्रिया विशेषण में अंतर होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वह लाचार है क्योंकि वह विकलांग है, इस वाक्य में कौन सा अवयव है? ऑप्शंस हैं संकेतवाचक, कारणवाचक, परिमाणवाचक या फिर समुच्चय बोधक। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें इसके राइट आंसर की कि वह लाचार है क्योंकि वह विकलांग है, तो इसमें है कारणवाचक, क्योंकि इसमें कारण बताया हुआ है वह इसलिए लाचार है क्योंकि वह विकलांग है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं है? वह कपड़े साफ धोता है, वह धीरे धीरे पढ़ता है, आम मीठा है या फिर समोसे ताजे बन रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम क्रिया विशेषण की बात करें यहाँ पर, तो क्रिया विशेषण की बात है कि आम मीठा है, यानी कि आम कैसा है? मीठा है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर, वो यहाँ पे पूछा है फ्रेंड्स कि क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, तो यहाँ पे आम मीठा है में किसी भी तरह की क्रिया की बात नहीं की गई है। तो ऑप्शन यहाँ पे सी हमारा राइट आंसर है। जबकि यहाँ पे कपड़े धोता है, क्रिया दे रखा है, पढ़ता है, बन रहे हैं, इन सब में क्रिया का बोध हुआ है, लेकिन आम मीठा है में किसी भी तरह की क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जिस शब्द से क्रिया के होने का समय निर्धारित हो उसे कहते हैं। कारक, काल, अव्यय या फिर क्रिया विशेषण। तो फ्रेंड्स, जिस शब्द से क्रिया के होने का निर्धारण होता है उसे कहा जाता है काल। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? वह मन से पढ़ता है, वह चुपचाप से चला गया, तब की बात कुछ और थी, या फिर यह पुस्तक उससे कहीं अच्छी है। तो फ्रेंड्स, इसमें हमें बताना है कि यहाँ पे क्रिया विशेषण का अशुद्ध रूप से कहाँ, किस ऑप्शन में प्रयोग हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ पे बात करें कि किसमें यहाँ पे अशुद्ध प्रयोग हुआ है, तो वह है कि वह चुपचाप से चला गया। फ्रेंड्स, चुपचाप चला गया, यहाँ पे राइट सेंटेंस ये होना चाहिए था, लेकिन यहाँ है चुपचाप से चला गया। तो यहाँ पे से लगाने के बाद ये जो वाक्य हमारा ये अशुद्ध हो गया। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, जबकि और ऑप्शंस जो हैं वो हमारे शुद्ध हैं। नेक्स्ट है, किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है? ऑप्शंस हैं, राम जाता है, सीता भोजन पकाती है, उसने रोते रोते कहा वह जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें यहाँ पे कि क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, तो वो है राम जाता है, यहाँ पे क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण अशुद्ध रूप से प्रयुक्त है? आप मेरी मदद करेंगे ना, मानसिक दासता सदा काल से चली आ रही है, वह न सोता है न खाता है, या फिर वह धीरे धीरे चला जा रहा है। तो हमें बताना है कि इसमें अशुद्ध रूप किस क्रिया विशेषण के अकॉर्डिंग अशुद्ध रूप किस रूप से प्रयुक्त हुआ है। तो फ्रेंड्स, वह मानसिक दासता सदा काल से चली आ रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ ऑप्शन बी राइट आंसर है, यहाँ पे क्रिया विशेषण अशुद्ध रूप से प्रयुक्त हुए हैं।
नेक्स्ट है, संस्कार का संधि विच्छेद है। संस प्लस कार, सम प्लस कार, सन प्लस कार या फिर सह प्लस कार। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पे संधि विच्छेद की बात करें तो इसका जो संधि विच्छेद जो राइट आंसर होगा वो होगा सम प्लस कार। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, उद्गम में प्रयुक्त उपसर्ग है। उत उत, उद या फिर उद। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें उद्गम में प्रयुक्त उपसर्ग की तो वो है हमारा उत। ऑप्शन बी हम पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, संस्करण में प्रयुक्त उपसर्ग है। सम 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 या फिर संस। तो फ्रेंड संस्करण में बात करें यहाँ पे कौन सा आ, अगर यहाँ पे हम बात करें कि कौन सा उपसर्ग है तो वो है सम। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सौ की गिनती को कहते हैं शतक, सती, शताब्दी या प्रतिशत। तो फ्रेंड सौ की गिनती को कहा जाता है शतक। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी कहलाता है। वज्र बटुक, ब्रह्मचारी, अंतेवासी, गुरुकुल। तो फ्रेंड्स जो गुरु के समीप रहने वाला जो विद्यार्थी होता है उसको कहा जाता है अंतेवासी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, परित्य, परित्यक्त शब्द सही अर्थ क्या है? जिसका परित्याग किया जा सके, जो दान में दिया गया हो, जिसे उद्देश्य उपेक्षा पूर्वक छोड़ दिया गया हो या फिर जिसका परित्याग आवश्यक हो। तो फ्रेंड्स अगर हम परित्यक्त की बात करें तो इसका आंसर होता है जिसे उपेक्षा पूर्वक छोड़ दिया गया हो। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। फ्रेंड्स इसका जो प्रिंट है वो इतना क्लियर नहीं है तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको अच्छे से ये सारे क्वेश्चंस करा पाऊँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेस्टोरेंट किस भाषा की, भाषा का शब्द है? ऑप्शंस हैं ए जापानी, बी फ्रांसीसी, सी जर्मनी या फिर डी रूसी। तो फ्रेंड्स बात करें अगर हम रेस्टोरेंट वर्ड की तो ये एक फ्रांसीसी शब्द है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शब्द उपसर्ग रहित है? परिरक्षण, निरूपण, स्वशासन या फिर बृहत्तर। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पर उपसर्ग रहित वर्ड की तो वो है हमारा बृहत्तर। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, लिप्सा शब्द कौन सा प्रत्यय है? आ, सा, पसा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स लिप्सा शब्द में जो प्रत्यय जुड़ा हुआ है वो वो है हमारा सा। तो ऑप्शन डी यहाँ बी है यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अंगूठा दिखाने का क्या अर्थ है? धोखा देना, इनकार करना, खुशामद करना या फिर आदर प्रकट करना। तो फ्रेंड्स अगर अंगूठा दिखाया जाता है किसी भी व्यक्ति को तो इसका अर्थ होता है कि वो उसको धोखा दे रहा है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, धोखा देना। नेक्स्ट है, गोबर गणेश होना मुहावरे का क्या अर्थ है? कि धीरे पर पानी फेरना, बेवकूफ होना, गोबर की पूजा करना या फिर गड़बड़ करना। तो फ्रेंड्स गोबर गणेश करने का मतलब होता है कि अगर आपने कुछ भी काम ऐसा किया है it means किए धरे पर पानी फेरना। तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, अन्न जल कौन सा समास है? द्विगु, तत्पुरुष, अव्ययी भाव या फिर द्वंद्व। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें अन्न जल में कौन सा समास है तो वो है द्वंद्व। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। यानी कि जिसकी पत्नी मर गई हो, विदुर, विधवा, विधुर या फिर विधाता। तो फ्रेंड्स अगर किसी की पत्नी मर जाती है तो उसको विधुर कहा जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन करना है। जो किसी धर्म या व्यक्ति में आस्था ना रखे उसे कैसे क्या कहेंगे? निशांत, धर्मनिरपेक्ष, धर्मभीरु या फिर नास्तिक। तो फ्रेंड्स ऐसा कोई भी व्यक्ति जो किसी धर्म विशेष में आस्था नहीं रखता है तो उसको कहा जाता है नास्तिक। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। जबकि जो व्यक्ति किसी भी व्यक्ति या किसी भी धर्म में आस्था रखता है उसे कहा जाता है आस्तिक और उसका रिवर्स होता है नास्तिक। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द चयन करना है। किए गए एहसानों को जानने, समझने और मानने वाले को क्या कहते हैं? सुवज्ञ, कृतज्ञ, कृतघ्न या विज्ञ? बताइए क्या होगा इसका आंसर? ये कहलाता है कृतज्ञ। ठीक है, नेक्स्ट है पतित का पर्यायवाची शब्द। अधोगामी, कपूत, पापी या मलेच्छ। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा अधोगामी। नेक्स्ट है हौसला का विलोमार्थक शब्द बताना है आपको। हौसला, हताशा, उत्साह, इच्छा या संकल्प। ए हो जाएगा हताशा। नेक्स्ट है जो बांटा ना जा सके के लिए एक शब्द है। अपूर्ण, अतुलनीय, अपरिहार्य या अभाज्य।
क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा अभाज्य। नेक्स्ट है, दुकाल का उपसर्ग है। दुख, दुस, दु या दुख, बताइए क्या होगा दुकाल का उपसर्ग? सी हो जाएगा दु। नेक्स्ट है, क्षत्रिय का प्रत्यय बताना है। क्षत्रिय क्या आ रहा है? ई ईया, नीय या अनीय? बहुत ही सिंपल है। ई की साउंड आ रही है, ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, निर्जन का संधि विच्छेद क्या होगा? निधन रजन, निर्धन जन, निधन जन या निहधन जन, बताइए क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा निहधन जन। नेक्स्ट है, अंधे की लकड़ी का क्या होगा? बहुत कमजोर होना, एकमात्र सहारा, बिल्कुल असमर्थ होना या किसी अंधे व्यक्ति की छड़ी। बी हो जाएगा एकमात्र सहारा। नेक्स्ट देखिए, चकमा देना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? परेशान करना, परेशानी में डालना, ठगना या इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा ठगना। नेक्स्ट है, एक पंथ दो काज कहावत का अर्थ बताइए। एक चीज के अनेक चाहने वाले, एक साथ दो काम होना, एक रास्ते में दो काम करना या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा एक साथ दो काम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। दोनों हाथ में लड्डू मुहावरे का अर्थ बताना है। किसी भोज में शरीक होना, दोनों हाथों में मोतीचूर के लड्डू रखना, दो तरफा लाभ या फिर उपरोक्त सभी। क्या होगा? यस, सी हो जाएगा दो तरफा लाभ। नेक्स्ट है, समानांतर शब्द का संधि विच्छेद। समाना धन अंतर, समान धन अंतर, समाधानांतर या फिर समाना समान धन अंतर। यस, ऑप्शन बी करेक्ट है, समान धन अंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, आपको अब यहाँ पर बताना है कि दानवीर में कौन सा समास है? बहुव्रीहि है, अव्ययी भाव है, द्वंद्व है या फिर तत्पुरुष है। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा तत्पुरुष। नेक्स्ट है, सीमा पर डैश तैनात है। अब सीमा पर कौन तैनात होती है? तो आप ये कॉमन सेंस से भी बता सकते हैं, सेना, दुश्मन, डाकू या पुलिस। सीमा पर हमारी सेना तैनात होती है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? आयोजित, आयोजित, आयोजित या फिर आयोजित। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा आयोजित। नेक्स्ट है, विनम्र का पर्यायवाची शब्द क्या है? बहादुर, सुशील, भक्त या विज्ञानी।
बी हो जाएगा सुशील। नेक्स्ट है, वृक्षों के बड़े समूह को कहते हैं क्या? अकली, आगार, अंबार या वन? डी हो जाएगा वन। नेक्स्ट है, अब निम्नलिखित शब्दों में आपको विपरीतार्थक शब्द बताने हैं। दयालु का क्या होगा? उदार, कठोर, निर्दय या सदय? क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा निर्दय। नेक्स्ट है, विस्तीर्ण का संकीर्ण, विकीर्ण, विकिरण या प्रकीर्ण? ए हो जाएगा संकीर्ण, ठीक है। नेक्स्ट आइए, विकसित का बताइए। अब विकसित का क्या होगा? अविकसित, विकासशील, विकासहीन या अल्प विकसित? ए हो जाएगा यहाँ पे अविकसित, ठीक है। नेक्स्ट है, शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। क्लेश, क्लेश, क्लेश या फिर कलेश। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा क्लेश। नेक्स्ट है, आलसी व्यक्ति जीवन में कभी भी सफल नहीं होते। इस वाक्य में विशेष्य क्या है? आलसी व्यक्ति, सफल या जीवन? बी हो जाएगा व्यक्ति। नेक्स्ट है, लक्ष्मण का पर्यायवाची निम्न में से कौन नहीं है? सौमित्र, लखन, रामानुज या बलभद्र? क्या हो जाएगा? डी बलभद्र। नेक्स्ट है, जल में चलने फिरने वाले के लिए एक शब्द आपको बताना है। क्या बोलते हैं? उभयचर, जलचर, सरीसृप या फिर ये सभी? क्या हो जाएगा? बी जलचर। नेक्स्ट है, सम्मति का संधि विच्छेद है। समधनमति, संधनमति, सद्धनमति या फिर समधनमति, बताइए क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा सद्धनमति, ठीक है। तो ये थे हमारे टू थाउजेंड सिक्सटीन के पेपर में पूछे गए हिंदी के क्वेश्चंस। कैसे लगे प्लीज जरूर बताइएगा, ठीक है।
बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के हिंदी के प्रीवियस ईयर की। ये प्रीवियस पेपर जो हमारा है वो है 2017 का। 2017 में इस तरह का पेपर आया था। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि 2017 में हिंदी में कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इससे आपकी प्रैक्टिस भी बनी रहेगी। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस जो है वो हमारे 2017 में पूछे गए थे। फर्स्ट है, आमलक का तद्भव शब्द है। अब देखिए आमलक का तद्भव शब्द आपको बताना है तो आपको पता होगा। तो देखिए ऑप्शंस हैं आदर्शिका, आम्र, आपाक या फिर आमला। क्या कहा जाता है बताइए, इस कमेंट करिए। देखिए कुछ लोगों का आंसर सही है। आमलक का जो तद्भव शब्द है वो है ऑप्शन डी आंवला। आंवला को कहा जाता है आमलक, ठीक है। तिनका का तत्सम बताइए। अब आपको यहाँ पे तत्सम बताना है, ऊपर पूछा था तद्भव, हमें यहाँ तत्सम बताना है। तिनका किसका तत्सम है, सॉरी किसका तद्भव है? तृण का, तिक्त का, ताम्र का या फिर त्वरित का, बताइए। देखिए तिनका का जो तत्सम शब्द होता है वो होगा हमारा तृण, ठीक है। और अन्य शब्द जैसे कि है तिक्त, तो तिक्त तीता का है, तो आप यहाँ पे नोट कर लीजिए तीता। ताम्र की यहाँ पर बात करें तो ताम्र होता है हमारा तांबा का। और यहाँ पर अगर हम बात करें त्वरित की, तो तुरंत त्वरित जो होता है वो हमारा होता है तुरंत का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये सब पता चल गए। अब देखिए अगर ऊपर का भी मैं आपको मीनिंग बता दूं तो देखिए आदर्शिका का तद्भव शब्द होता है आरसी। क्या आरसी? आम्र मतलब होता है हमारा आम। और यहाँ पर अगर हम बात करें आपाक की, तो आपाक है हमारा आवा का, आवा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट, तकदीर शब्द है। अब ये तकदीर किसका शब्द है? तत्सम शब्द है, फारसी है, तद्भव है या फिर अरबी है, बताइए। आपको ये क्वेश्चंस भी मैंने कराए हैं, अगर आप फिर से कहेंगे कि अरबी शब्द कौन से होते हैं, इन सब का आपको डिटेल में चाहिए तो वो आप कमेंट करके बता दीजिएगा, हम फिर से रिवीजन कर लेंगे। वैसे मैंने आपको कराए हुए हैं लेकिन फिर से हम ये डिस्कस कर लेंगे, ओके। देखिए तकदीर शब्द जो है वो है हमारा अरबी शब्द, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? प्राघूर्ण, द्विशिष्टि, पीढ़ी या फिर विग्रह, कौन सा इसमें तत्सम शब्द नहीं है बताइए।
देखिए यहाँ पर बात करें तत्सम शब्द नहीं है तो वो है हमारा यहाँ पे पीढ़ी। ये हमारा तत्सम शब्द नहीं है, ये तद्भव शब्द है, इसका तत्सम शब्द होता है पीठिका। और इसके अतिरिक्त बात करें ये प्राघूर्ण की और द्विषष्टि और विग्रह की, तो ये सब हमारे क्या है, तत्सम शब्द है। और अगर इनके मीनिंग की बात करें तो प्राघूर्ण को कहा जाता है पाहुना, द्विषष्टि हो गया हमारा बासठ और विग्रह हो गया हमारा बीघा। तो यहाँ पे तत्सम शब्द नहीं पूछा था तो ऑप्शन सी यहाँ पे पीढ़ी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है सबको? अब देखिए नेक्स्ट, जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें क्या कहते हैं? अव्यय, वचन, क्रिया या लिंग? बताइए। जिनका रूप सदैव समान होगा उन्हें हम क्या कहेंगे? देखिए ऐसे शब्द जिनका रूप हमेशा समान होता है वो हमारे क्या कहलाते हैं? अवयव कहलाते हैं। और अवयव को अगर हम इसका शाब्दिक अर्थ देखें तो देखिए इसको ऐसे बात करेंगे, अ प्लस व्यय, अवयव हमारा इस तरह से बना अव्यय। और जो व्यय हो ना हो उसे अव्यय कहते हैं। इसे अविकारी शब्द भी हम कह सकते हैं क्योंकि इसमें किसी प्रकार का कोई विकार नहीं होता है, ये सदैव समान रहते हैं, इसलिए इसको हम विकारी शब्द भी बोल सकते हैं, अविकारी शब्द। ठीक है, तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए अव्यय। 56 क्वेश्चन देखिए, धीरे चलो में अव्यय का कौन सा प्रकार है? क्रिया विशेषण, संबोधनवाचक, समुच्चय बोधक या फिर विस्मय बोधक? बताइए। देखिए धीरे चलो में बात करें तो ए राइट आंसर होगा क्रिया विशेषण, क्योंकि देखिए यहाँ पे धीरे चलो में जो क्रिया विशेषण है अव्यय है, अगर इसके मीनिंग की बात करें तो जो शब्द के अर्थ में विशिष्टता प्रकट करता हो उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे कि धीरे चलो, अब यहाँ पे धीरे क्या हो गया, क्रिया हो गया, और जो चलो हो गया वो क्या हो गई, क्रिया की विशेषता हो गई। तो यहाँ पे इसलिए क्रिया विशेषण हमारा अव्यय का प्रकार यूज हुआ है। नेक्स्ट है, किस प्रकार में परिणाम परिमाणवाचक क्रिया विशेषण होता है? खेल का मैदान लंबा है, पंकज अच्छा गायक है, मैं सफेद कमीज पहनता हूँ, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े। बताइए कौन सा आपके अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा?
देखिए परिमाणवाचक की बात की गई है तो जहाँ पर हम नाप तोल कर सकें वहाँ पर हमारा यहाँ परिमाणवाचक आता है। इसलिए देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन डी है, इस प्रकार बारिश, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, ये हमारा परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कालवाचक क्रिया नहीं है? बारी बारी, भीतर, आज या फिर यथासंभव। देखिए कालवाचक क्रिया की बात की गई है तो यहाँ पर कालवाचक क्रिया का मतलब यह है कि जो हमारा हमें काल बताए, जैसे कि आज है, आज हमें काल बता रहा है आज का दिन, और अगर कल होता तो ये बताता कल का, यानी कि एक हमें पर्टिकुलर हम यहाँ पर बात करें तो एक कालवाचक का काम बताए, यानी कि समय बताए, समय संबंधी चीजें बताए। तो आज यानी कि एक समय है, कल वो भी एक समय होगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आज हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? वह बहुत तेज दौड़ता है, तुम यहीं ठहरो, सारे कलाकार ऊपर हैं, धूप में चला नहीं जाता। बताइए इसमें से कौन सा राइट होगा? आपको अशुद्ध प्रयोग बताना है, याद रखिए क्वेश्चन को ठीक से पढ़ा करिए, कई बार इस तरह से गड़बड़ हो जाती है एग्जाम में। देखिए तेज दौड़ता है, कलाकार ऊपर है, यहीं ठहरो, ये सब में क्रिया विशेषण सही तरह से यूज हुआ है, लेकिन बात करें धूप में नहीं चला जाता में क्रिया विशेषण सही तरह से प्रयुक्त नहीं हुआ है, ये अशुद्ध है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है? लगता है तुम मुझसे मिलना नहीं चाहते थे। देखिए 2017 में क्रिया विशेषण से बहुत क्वेश्चन किए गए, इसलिए क्रिया विशेषण को अच्छी तरह से पढ़िएगा। उसे थोड़ा भी कुछ कहा कि काम बिगड़ जाएगा, मोहन से खाया नहीं जाता, बालक तेज दौड़ता है। किसमें प्रयोग नहीं हुआ है बताइए। देखिए लगता है तुम मुझसे मिलना नहीं चाहते, इसमें तो क्रिया विशेषण है। उसे थोड़ा भी कुछ कहा तो वो काम बिगड़ जाएगा, ये भी सही है। बालक तेज दौड़ता है, अब दौड़ना क्या हो गया, क्रिया हो गई, और तेज क्या हो गई, उसकी विशेषता हो गई, तो ये भी है। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन सी जो है मोहन से खाया नहीं जाता, यहाँ पे तो कोई विशेषता नहीं बताई गई है, क्रिया विशेषण सही से प्रयोग नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, वह गलती होने से डरती है, वाक्य में उचित क्रिया विशेषण शब्द कौन सा आएगा? बहुत तेज, अचानक या धीरे धीरे? बताइए। कोई इंसान गलती होने से कैसे डरेगा? बहुत डरेगा, तेज डरेगा, अचानक डरेगा या धीरे धीरे डरेगा? देखिए यहाँ पर बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा बी, तेज। वह गलती होने से तेज डरती है। वो सॉरी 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 वह गलती होने से बहुत डरती है। यहाँ पे ए होगा क्योंकि देखिए ए बहुत में क्या आ रहा है, हमारा परिमाणवाचक आ रहा है, बहुत कम, ये सब क्या वर्ड होते हैं हमारे परिमाणवाचक के होते हैं और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में भी इसमें अधिकता बोधक का भेद बताया गया है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा बहुत राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत करेक्ट कर लीजिएगा, तेज जो है वो मुझसे गलती से लग गया था। ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पर कुछ संधि विच्छेद आ गई हैं। देव्यर्पण का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए ई हमारा या बना, ये किसमें आता है बताइए? ई या बनती है, बड़ी ई वा बनती है, छोटा ऊ रा बनता है, बड़ा ऊ ला बनता है, ये किसके उदाहरण है? ये हमारे यण संधि के हैं। ठीक है, तो यानी कि ये यण संधि है और इसका संधि विच्छेद कैसे होगा? ई ई बना हमारा यहाँ पे क्या या, तो ये क्या हो जाएगा? देवी धन अर्पण, देवी अर्पण। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपके अकॉर्डिंग? बी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। इसमें हमारा यण संधि है और बस यही है, आपको यही पूछा जाएगा। कभी-कभी आपसे नाम भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, तो ये भी याद रखिए इसमें यण संधि है क्योंकि ई से बना है। आप इनके रूल याद रखिए, छोटी ई या बनती है, बड़ी ई वा बनती है और जो छोटा ऊ होता है वो रा बनता है और बड़ा ऊ हमारा क्या होता है, ला बनता है। अब देखिए किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उपकार, लाभदायक, अपनापन या फिर समझदार। उपसर्ग, उपसर्ग मतलब जो पहले लगते हैं, वो सॉरी बाद में लगते हैं, और जो प्रत्यय होते हैं वो पहले लगते हैं। बताइए।
देखिए उपसर्ग जो इसमें है वो है ऑप्शन ए उपकार, ठीक है। उ, उप प्लस कार यानी कि उपकार, ये हमारा उपसर्ग है। सॉरी मैंने गलत बोल दिया था। उपसर्ग जो है वो पहले लगते हैं और जो प्रत्यय होते हैं वो बाद में लगते हैं, ठीक है। तो उपसर्ग में यहाँ पर उप हमारा उपसर्ग है, कार हमारा क्या है, मूल शब्द है। तो मूल शब्द में पहले जो शब्द लगाए जाते हैं वो हमारे उपसर्ग कहलाते हैं और प्रत्यय में क्या होता है, मूल शब्द पहले होते हैं और बाद में लगाए जाते हैं जो शब्द वो हमारे प्रत्यय कहलाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अनिच्छा में प्रयुक्त उपसर्ग है। अनिच्छा में अब उपसर्ग आपको आगे देखना है, अनिच्छा में क्या लगा है, अ, अन, अनी या फिर अन। देखिए पहले इसको आप अलग-अलग कर लीजिए। अनिच्छा को क्या क्या हो जाएगा, अन धन इच्छा, ठीक है। तो देखिए अन हमारा ये वाला इसमें याद रखिए ये वाला नहीं आएगा, हलंत वाला आएगा, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है, यानी कि अब ये एक शब्द है, इंद्रजीत, इष्ट, इंद्रियजीत या फिर इप्सित। बताइए। देखिए यहाँ पे इंद्रियों को वश में रखने की बात की जा रही है, तो इंद्रियों को जो वश में कर लेता है उसको बोलते हैं इंद्रियजीत। और इसके अतिरिक्त अगर हम देखें इंद्रजीत, तो इंद्रजीत होता है इंद्र को जीतने वाला। इष्ट होते हैं हमारे जिनकी जिसकी हमें आकांक्षा हो। और इप्सित की अगर बात करें तो इप्सित यहाँ पर हमारा कहलाता है जिस वस्तु को चाहा गया हो। तो यहाँ पे इंद्रियों को वश की बात करने की बात की जा रही है, तो ये हो जाएगा हमारा इंद्रिय जीत, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट है। अब देखिए नेक्स्ट, जिसका अनुभव किया गया हो कहलाता है। अब जिसका अनुभव किया गया हो क्या कहलाता है, अनुभवी, अनुभूत, अनुभव योग्य या फिर हमारा अनुभाव्य। बताइए। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इसका जो राइट आंसर है जिसका अनुभव किया गया हो वो होता है हमारा अनुभूत। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट है। अब देखिए नेक्स्ट, अनिर्वचनीय शब्द का सही अर्थ क्या है? मन को आनंदित करने वाला, जिसको प्राप्त ना किया जा सके, जो संपूर्ण गुणों से युक्त हो, या फिर जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके। बताइए क्या होगा राइट आंसर।
आंसर करिए जल्दी जल्दी। देखिए, अनिर्वचनीय का सही अर्थ होता है जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके। निर्वचनीय मतलब जिसको बोला ना जा सके, यानी कि जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना? सबका सही था। नेक्स्ट मूव करते हैं। वकील अब बताइए किस भाषा का शब्द है? फारसी है, अरबी है, तुर्की है या फिर पुर्तगाली है? देखिए यहाँ पे बात करें वकील की, तो वकील जो है वो हमारा अरबी भाषा का शब्द है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग रहित शब्द है? संयोग, विदेश, अत्यधिक या फिर सुरेश? बताइए। देखिए आप सबका वो कर लीजिए, आप जब उनको विभाजित करेंगे तो उनका मीनिंग आना चाहिए। जैसे संयोग, स धन योग, ठीक है, विदेश, वी धन देश, तो मीनिंग है इसका अत्यधिक, अति को भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अत्यधिक भी हो सकता है लेकिन सुरेश नहीं हो सकता। शु धन एश, इसका कोई मीनिंग नहीं होता, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ गया सबको? अत्यधिक में अति होता है, संयोग में सा होगा, विदेश में वी होगा, लेकिन सुरेश में सु का कोई मीनिंग नहीं होता, यानी कि लास्ट में जो बचेगा उसका कोई मीनिंग नहीं निकल कर आ रहा। नेक्स्ट है, महिमा शब्द में किस प्रकार का प्रत्यय है? हिमा, मा, आ और इमा। आप ऐसे करके करिए, म ही मा, महिमा, क्या मीनिंग आपका निकल कर आया? यानी कि म हा प्लस इमा, महा क्या हो गया यहाँ पे मूल शब्द और इमा क्या हो गया प्रत्यय हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है जी। आप जितना पढ़ेंगे ना उतना ही आपको प्रैक्टिस में आएंगे ये क्वेश्चंस। आड़े हाथों लेना यानी विपत्ति आना, कर्तव्य पूरा करना, खरी खोटी सुनाना यानी आलोचना करना। बताइए आड़े हाथों लेना का क्या मतलब है? देखिए जब भी किसी को आड़े हाथ लिया जाता है तो हम क्या कहते हैं, आने दो से हम उसको आड़े हाथ लेंगे, यानी कि आने दो से हम उसको खड़ी खोटी सुनाएंगे, यानी कि उसको उससे सारी बातें क्लियर करेंगे, किसी को सुनाना, ठीक है, तो वो कहलाता है हमारा आड़े हाथों लेना। तो ऑप्शन भी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सूरज को दीपक दिखाना का क्या अर्थ है? रोशनी में अंधकार होना, किसी व्यक्ति की तुच्छ प्रशंसा करना, प्रभाव स्थापित करना या फिर सम्मान बढ़ाना। बताइए।
देखिए सूरज को दीपक दिखाने आप ऐसे निकालिए, देखिए सूरज को तो दीपक दिखाने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि सूरज में तो खुद इतना प्रकाश होता है, उसको दीपक दिखाने से क्या फायदा है। तो इसका मतलब यह है किसी व्यक्ति की तुच्छ प्रशंसा करना, यानी कि वो व्यक्ति बहुत ही उस प्रशंसा योग्य है लेकिन उसकी आपने बस छोट थोड़ी सी या तुच्छ प्रशंसा कर दी। सेम उसी तरह से जैसे कि दीपक, सूरज को आपने दीपक दिखा दिया, उसमें खुद ही इतना तेज है, उसको दीपक दिखाने से कोई फायदा नहीं है। तो ऐसे ही यहाँ पे ऑप्शन बी किसी व्यक्ति की तुच्छ प्रशंसा करना हो जाएगा, तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अब पंचानन में कौन सा समास है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, द्विगु या फिर कर्मधारय। देखिए आपको पता होना चाहिए कोई भी समास उसमें पूर्व पद संख्यावाचक होता है तो उसको हम द्विगु समास कहते हैं। तो इसमें पूर्व पद संख्यावाचक है क्योंकि देखिए इसमें शुरू में लिखा है पंचनानन यानी पाँच, तो यहाँ पे ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा। फिर है नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। युद्ध की इच्छा रखने वाला, मुमुक्षु, बहुश्रुत, युयुत्सु या फिर मौक्तिक। तो देखिए जो युद्ध की इच्छा रखता है उसको क्या बोला जाता है, जल्दी जल्दी आंसर करिए इसका, आपके अकॉर्डिंग क्या होगा। देखिए युद्ध की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को बोला जाता है युयुत्सु, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। फिर है दिशाएँ ही जिनके वस्त्र हैं। अब दिशाएँ जिनके वस्त्र हैं उनको क्या बोलते हैं? विशंभर, द्विपाल, पैगंबर या फिर दिगंबर। किन के लिए यूज किए जाती हैं? देखिए दिशाएँ ही जिनके वस्त्र हैं ये शब्द कहा जाता है दिगंबरों के लिए, तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। ठीक है, तो ये दिगंबर के लिए कहा जाता है। नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। वह कवि जो तत्क्षण कविता कर सके। अब तत्क्षण कविता कर सके उसके लिए क्या करते हैं, लिखेंगे आशु कवि, कुशाग्र, आशुलिपि या फिर विद्वान। बताइए क्या होगा आपके अकॉर्डिंग आंसर। देखिए यहाँ पर पूछा गया है तत्क्षण शब्द कविता कर सके, तो उसके लिए जो शब्द यहाँ पे यूज किया जाएगा वो होगा हमारा यहाँ पर आशु कवि। तो यहाँ पे ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है तृष्णा का पर्यायवाची क्या है। तो अब हमें यहाँ पे तृष्णा का पर्यायवाची बताना है। मकर, मकरंद, सहचर, रसिका या फिर लिप्सा। तो तृष्णा हम किसके लिए यूज करते हैं? देखिए तृष्णा की अगर हम बात करें तो ये होता है जब हमें किसी चीज की लालच होता है। और लालच का बात करें तो उसका समानार्थी यहाँ पर हमें क्या दिखाई दे रहा है? लिप्सा। लिप्सा भी क्या होती है? किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा लालच करना। लालच करना, लालसा रखना, अभिलाषा रखना किसी की तृष्णा होना, ये सभी क्या है? एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उच्छृंखल का विलोम शब्द विलोमार्थक शब्द क्या होगा? सामान्य, परवर्ती, रूढ़िवादी या फिर विनम्र? बताइए। उच्छृंखल का विलोम शब्द अगर देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा हमारा विनम्र। जबकि अन्य शब्द का विलोम शब्द देखें तो देखिए यहाँ पर हमें क्या दे रखा है? विलोम शब्द विशेष जैसे कि परवर्ती। परवर्ती का यहाँ पर देखें तो उसका हो जाएगा पूर्ववर्ती, सामान्य का हो जाएगा यहाँ पर विशेष, इसका हो जाएगा पूर्ववर्ती और रूढ़िवादी की यहाँ पर हम बात करें तो इसका हो जाएगा स्वच्छंदवादी। तो यहाँ पर उच्छृंखल का क्या हुआ? विनम्र। ठीक है तो यहाँ पे ऑप्शन डी विनम्र हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सेवेंटी नाइन, वह कथा जो जन साधारण में प्रचलित हो के लिए एक शब्द बताइए। कथित, किंवदंती, औपचारिक, उल्लेखनीय, बताइए क्या होगा? देखिए जो जन साधारण में प्रचलित होती है उसके लिए जो हम वर्ड यूज करते हैं वो होता है किंवदंती, यानी कि जो लोगों में प्रचलित है। कथित कही गई हो, औपचारिक होता है जो मतलब किसी विशेष रूप से कही गई हो। औपचारिक का मतलब होता है बिल्कुल सबकी सहमति से, यानी कि उसकी बिल्कुल प्रामाणिकता हो, उसको बोलते हैं औपचारिक। उल्लेखनीय यानी जिसको आप उल्लेख करें, यानी कि उसको बहुत डीपली, उसको बहुत अच्छे से आप बताएँ, चीज को व्याख्या करें, वो होता है हमारा उल्लेखनीय। ठीक है, फिर है निष्कपट शब्द में उपसर्ग क्या है, बताइए इसमें उपसर्ग। देखिए जब भी आधा शाह की बात की जाए ना तो हमेशा जब भी आपको पूछा जाए तो हलंत वाले शाह पर आंसर करिएगा, तो ऑप्शन सी राइट है। और इस जो इससे पहले के जो क्वेश्चंस थे उसमें ही मैंने आपको बताया था, तो उसमें भी इसी तरह का शाह आया था, तो वहां पर भी हलंत का आंसर आया था। ठीक है, तो हलंत वाला करिएगा, बिना हलंत वाला मत करिएगा। फिर है प्रत्यय शब्द क्या होगा, बताइए। ए बी सी डी में से आपको क्या लगता है? देखिए प्रत्यय बना है, यहाँ पर कौन सी संधि हो गई, यण संधि हो गई। ठीक है, और देखिए यहाँ पर प्रति प्लस अय, ये होगा ऑप्शन सी राइट आंसर, प्रति प्लस अय। ठीक है, जिसको धन भी बोलते हैं, प्रतिधन अय। नेक्स्ट देखिए, सच्चिदानंद शब्द का संधि विच्छेद है सत चित आनंद, सच्चितद आनंद, सच्चिदानंद, सत चित आनंद, बताइए।
और अगर आप बता सकते हैं तो संधि का नाम भी बता दीजिएगा अगर आपको आंसर मिल जाता है तो। देखिए अगर हम सच्चिदानंद की बात करें तो सदचित आनंद ये राइट आंसर होगा ए, और इसमें जो संधि है वो है व्यंजन संधि। व्यंजन संधि किसे कहते हैं? तो देखिए कभी भी व्यंजन में दूसरा व्यंजन या स्वर का मेल होता है, तो, मेल हो या मेल होने से कोई विकार उत्पन्न हो तो वहां पर व्यंजन संधि कहलाती है। इसके अंदर हमारी व्यंजन संधि है सत चित आनंद, ठीक है, तो इससे बना सचिदान सच्चिदानंद, ठीक है, तो ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, यह मुंह और मसूड़ की दाल का अर्थ है, क्या है? मसूड़ की दाल का महंगा होना, मूर्ख अच्छी वस्तु की कदर नहीं करते, अपनों के बड़े व्यक्तियों से में गिनना, अपनी योग्यता से अधिक पाने की उम्मीद। बताइए। अब यह मुंह और मसूड़ की दाल है, क्या होगा इसका अर्थ? देखिए यह मुंह और मसूड़ की दाल है का मतलब यहाँ पर यह है कि आप उसके लायक नहीं है, लेकिन उसको खुद के उसके लायक समझना, यानी कि अपनी योग्यता से अधिक पाने की उम्मीद रखना, ये होता है यह मुंह और मसूड़ की दाल की बात है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। 2017 में ये क्वेश्चन आए हैं, ये पूरा पेपर 2017 का ही है, ठीक है। फिर है चित्त पर चढ़ना का अर्थ है खुशियां मनाना, अत्यंत प्रिय होना, शोभा बढ़ाना या फिर सदा स्मरण रहना। बताइए। देखिए चित्त पर चढ़ना का मतलब यहाँ पे होता है चित्त पर यानी कि दिमाग पर। दिमाग में हमें कौन सी चीज जो हमें हमेशा याद रहती है, इससे याद रखिए तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी सदा स्मरण रहना, यानी कि हमेशा याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, हमें यहाँ पे लोकोक्तियों का अर्थ बताना है। निम्नलिखित लोकोक्तियों का अर्थ बताइए। अशर्फियां लूटें कोयले पर मोहर, यानी कि इसका बताना है इसका अर्थ क्या होगा। छोटी वस्तुओं की सुरक्षा में अधिक व्यय, संपूर्ण लाभ स्वयं उठाना, मूल्यवान वस्तु की अपेक्षा तुच्छ वस्तु पर ध्यान, या फिर आय से अधिक व्यय। बताइए अशर्फियां लूटें कोयले पर मोहर। आप इसी से लगा सकते हैं, अशर्फियां तो आपने लुटा दी लेकिन कोयले पर मोहर लगा रहे हो जिसकी कोई वैल्यू नहीं है। अशर्फियां जबकि इतनी मूल्यवान वस्तु है, तो इसका सी हो जाएगा मूल्यवान वस्तु की अपेक्षा तुच्छ वस्तु पर ध्यान देना। आपने अशर्फियां तो लुटा दी लेकिन अब कोयले को आप इकट्ठा कर रहे हो, यानी कि तुच्छ वस्तु पर आप ध्यान दे रहे हो, तो ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट देखिए।
हसुए के ब्याह में खुरपे का गीत कहावत का क्या अर्थ है? शादी में गीत गाना, जश्न मनाना, असंगत बातें करना या फिर निचले स्तर की बातें करना, बताइए। देखिए, हसुए के ब्याह में खुरपे का गीत का मतलब यहाँ पर ये है असंगत बातें करने से, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट है। नेक्स्ट है अत्युत्तम के संधि विच्छेद का सही विकल्प चुनिए। अति युत्तम, देखिए युत्तम कुछ मीनिंग नहीं होता, बट आप पहले हम सारे देख लेते हैं। अति धन उत्तम, अत्य धन उत्तम, अत्यु धन उत्तम, बताइए। संधि विच्छेद जब भी आप करते हैं तो ये देखा करिए कि उनका मीनिंग कुछ बन रहा है आपस में या नहीं। देखिए युत्तम का कोई मीनिंग नहीं होता तो ये कट जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद अत्य का कोई मीनिंग नहीं होता और अत्यु का कोई मीनिंग नहीं होता। अति का मीनिंग होता है और उत्तम का भी मीनिंग होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन भी राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है ना सबको? ये बहुत ही सिंपल ट्रिक है जिसके बेसिस पर आप इस तरह से अपने संधि विच्छेद सही कर सकते हैं। अगर आपको कोई ऐसा भी आता है जो आपने कभी पढ़ा नहीं है तो सबसे पहले ये देखिए संधि विच्छेद करने के बाद उनका मीनिंग निकल रहा है या नहीं, इसके बेसिस पर वो आपका हमेशा सही जाएगा, ठीक है। फिर है गर्भ शून्य शब्द में समास है, कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या फिर अपादान तत्पुरुष, बताइए। देखिए गर्भ शून्य की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी करण तत्पुरुष। अब ये करण तत्पुरुष क्यों है तो ये भी आप समझ लीजिए। देखिए करण तत्पुरुष समास हमेशा वहां आता है जहाँ करण, कारण, चिन्ह का लोप होता है, जैसे कि गर्भ शून्य है तो गर्भ शून्य का मतलब क्या है, गर्भ से शून्य है, यहाँ से कारक चिन्ह का लोप होता है, यानी कि से आएगा बीच में। गर्भ शून्य मतलब गर्भ से है, ठीक है। तो से किसमें आता है, करण में आता है, कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है। तो से होने के कारण यहाँ पे करण तत्पुरुष है। तो इससे पहले आपको ये याद रखना पड़ेगा किस लिए क्या आता है, जैसे कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से अलग होने के लिए, यानी कि करण में तो से आ रहा है और जो अपादान में से हो रहा है आ रहा है वो अलग होने के लिए। जैसे कि पेड़ से पत्ते गिरे तो उसमें क्या है, पेड़ से वो अलग हो गए हैं, ठीक है, तो वहां पे अपादान है। लेकिन यहाँ पर क्या है, गर्भ से शून्य, अब गर्भ से शून्य अलग नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पे ये वाला जो से है इसलिए यहाँ पे करण कारक है। और अगर यहाँ पे कोई चीज अलग होने की बात होती तो हम अपादान पे टिक करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन भी राइट है। नेक्स्ट है डैश दृष्टि राष्ट्रीयता का आधार है, धर्मानुसार, धर्मनिरपेक्ष, धर्म सम्मत या फिर धर्म सापेक्ष, बताइए।
देखिए राष्ट्र के आधार की बात करें तो धर्मानुसार ये तो राष्ट्र की बात नहीं है, धर्म सम्मत ये भी नहीं है और धर्म सापेक्ष भी नहीं, जबकि धर्म निरपेक्ष क्या है? धर्म निरपेक्ष दृष्टि राष्ट्रीयता का आधार है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी कौन सी है? भानु, वृक्ष, ऐतिहासिक या फिर आकांक्षा। शुद्ध वर्तनी आपको बतानी है। देखिए देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें तो शुद्ध वर्तनी हमें आकांक्षा में दिखाई दे रही है, जबकि बाकी हमारे अशुद्ध हैं। भानु हमारा किस तरह लिखा जाएगा? इस तरह से, यानी कि ना पे छोटे उ की मात्रा। ऐतिहासिक में छोटी ए की मात्रा आएगी और ये वृक्ष हमेशा इस तरह लिखा जाता है, ठीक है। तो ये भी गलत है। आकांक्षा सही है तो डी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द यामिनी का पर्यायवाची नहीं है? निशा, रजनी, विभावरी या फिर दिवस, कौन सा नहीं है? देखिए दिवस जो है वो तो दिन का है, जबकि यहाँ पे यामिनी का पूछा है जिसका होता है निशा, जो कि हमें गिवन है, फिर है रजनी, ये भी हमें दिया हुआ है, विभावरी ये भी हमें दिया हुआ है। तो ये सारे क्या हैं? यामिनी के हैं, जबकि दिवस नहीं है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट देखिए, आधी रात का समय क्या कहलाता है? सर्वरी, विभावरी, निशा या फिर निशित। देखिए निशा, विभावरी ये तो अभी हमने पढ़े थे, ये किसके थे? यामिनी के थे, जबकि यहाँ पे आधी रात का पूछा है तो आधी रात का होगा निश्चित, तो ऑप्शन डी राइट है। अब यहाँ पर हमें विपरीतार्थक शब्द बताने हैं, तो देखिए कर्षण का क्या होगा? कनिष्ठ, सिक्त, अपकर्षण या फिर विकर्षण, बताइए। बहुत सिंपल है ये तो। देखिए कर्षण का विलोम शब्द होगा विकर्षण, ठीक है। अन्य शब्द जो है उनका भी आप सुन लीजिए। कनिष्ठ का हो जाएगा इसका वशिष्ठ, वरिष्ठ, और सिक्त की यहाँ पे बात करें तो इसका होगा रिक्त, अपकर्षण का यहाँ पर क्या हो जाएगा? आकर्षण, ठीक है। ये सबके आपने नोट कर लिए होंगे। अब यहाँ देखिए सुषुप्त का बताइए विलोम शब्द, श्रेष्ठ, जागृत, मृत या कृतघ्न, क्या होगा बताइए।
देखिए यहाँ पे सुषुप्त की बात करें तो सुषुप्त का है विलोम शब्द जागृत। अब यहाँ पर हम श्रेष्ठ की बात करें तो इसका भी नोट कर लीजिए। श्रेष्ठ का होता है अधम, किस तरह से लिखेंगे? अधम, अधम। और यहाँ पे मृत की बात करें तो मृत का तो आपको बहुत ही सिंपल है, आप सबको पता होगा, जीवित होना। और कृतघ्न का बात करें तो कृतघ्न का भी आपको पता होगा, कृतज्ञ। ठीक है, अब बात करते हैं विहित की। विहित का क्या होगा, एक बार मैं रफ कर देती हूँ इसको। अब देखिए विहित, सुगम, असित, निषेध या स्थूल, क्या होगा? देखिए विहित माने होगा इसका विलोम शब्द निषेध। ठीक है, और सुगम की बात करें तो सुगम का भी लिख लीजिए आप। सुगम का होगा दुर्गम, असित का होगा सित, स्थूल का होगा सूक्ष्म। ठीक है, फिर है नेक्स्ट, शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। दीर्घायु, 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 बताइए क्या होगा। देखिए आप खुद ही पढ़ के देखिए, दी र यानी दी के बाद रा आ रहा है, इसमें दी के बाद इस तरह से रा नहीं लिखते, और ये तो बाद में पीछे चला गया तो ये भी कट गया, इसमें तो रा है ही नहीं, तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा दीर्घायु। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए नौका। नौका शब्द का पर्याय क्या होगा? तिया, तरंगिणी, तरी या फिर तरणिजा, बताइए। देखिए नौका शब्द के पर्यायवाची शब्द की बात करें तो वो होगा हमारा तरी, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पर। और इसमें हम देखें इसके अतिरिक्त जैसे नौका के पर्यायवाची शब्द तरिणी होता है, लेकिन यहाँ पे तरंगिणी है तो ये तो नहीं होगा। और डोंगी होता है, नाव होता है, जलयान होता है और नैया होती है। तो आप इनको भी नोट कर सकते हैं, हो सकता है एग्जाम में इनसे पूछ लिया जाए, क्योंकि कई बार एग्जाम में क्या होता है इस बार ये पूछे गए हैं आपसे, जैसे कि तरी पूछा गया है तो नेक्स्ट टाइम जो एग्जाम होगा तो नौका को तो आपको ऑप्शन में दे देंगे और इस तरी को आपको क्वेश्चन में दे देंगे, यानी कि क्वेश्चन वही चीज होती है, बस घुमा देते हैं। ठीक है, तो इसलिए कहा जाता है कि प्रीवियस ईयर जरूर सॉल्व करने चाहिए। देखिए मैंने आपको फोर्टीन सॉरी फिफ्टीन सिक्सटीन का करा दिया है, ये सेवनटीन का है, इसके बाद एटीन नाइनटीन और टू थाउजेंड ट्वेंटी का वो भी आपको करा दिया जाएगा। पूरी प्रैक्टिस करिए, ठीक है, और कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट करिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, कभी भी आप वहाँ पे क्वेश्चन करिए मैं आपको वहाँ पे आंसर करूँगी। ठीक है, अब है तीनों कालों को जानने वाला क्या कहलाता है? त्रिकालज्ञ, त्रिकालदर्शी, त्रिकुटी या फिर त्राता, बताइए।
देखिए यहाँ पे तीनों काल की बात की जा रही है तो तीनों कालों को जानने वाला कहलाएगा हमारा त्रिकालज्ञ। इसके अतिरिक्त तीनों कालों को देखने वाला, यहाँ पे तो जानने वाला है, अगर यहाँ पे देखने की बात होती तो ये होता है त्रिकालदर्शी। और अगर दोनों भ्रकुटियों के मध्य स्थान को त्रिकुटी कहते हैं, और अगर किसी से छुटकारा दिलाने वाले की बात की जा रही हो तो वो होता है त्राता। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर हो, हो जाएगा त्रिकालज्ञ। नेक्स्ट देखिए, संस्कृति शब्द का विशेषण क्या है? संस्कृत, सांस्कृतिक, संस्कृति या फिर सांस्कृतिक, बताइए। विशेषण बताना है, यानी संस्कृति की विशेषता। देखिए संस्कृति की विशेषता की बात करें तो संस्कृत कोई विशेषण नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, सांस्कृतिक है, तभी यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट। अब है सप्तधन ऋषि, इससे बनी संधि क्या होगी? दीर्घ, यण, व्यंजन या फिर गुण, बताइए। देखिए सप्तऋषि में जो संधि है वो है हमारे यहाँ पे गुण संधि। अब गुण संधि क्या होती है तो ये भी आप नोट कर लीजिए अगर नोट करना चाहते हैं तो। जब आ या बड़ा आ के आगे छोटी ई या बड़ी ई आती है तो इसके स्थान पर ए हो जाता है। इसी प्रकार आ और बड़े आ के आगे उ आएगा तो बड़ा उ हो जाएगा, ओ आएगा तो बड़ा ओ हो जाएगा। और आ और आ के में अगर री आती है, क्या आता है, अगर री आती है तो वो क्या बन जाती है, अर। क्या बन जाएगा, अर। ठीक है, तो इसे हम गुण संधि कहते हैं। तो यहाँ पे क्या है, सप्तऋषि यानी सप्तऋषि। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, बी राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा, sorry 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 D यहाँ पे गुण संधि राइट आंसर हो जाएगा।
B'Ed Entrance Exam के 2018 के पेपर की। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चंस। शशक का पर्यायवाची शब्द है खरगोश, चंद्रमा, शिशु या मृग, बताइए। शशका क्या होता है? देखिए यहाँ पर बात करें शशक के पर्यायवाची शब्द की तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए शशक, खरगोश। ठीक है, नेक्स्ट है गंगा गए गंगा दास, जमुना गए जमुना दास, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? अपने काम से काम रखना, तीर्थ यात्रा करना, महान भक्त होना या फिर अवसरवादी होना, बताइए क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा अवसरवादी होना। नेक्स्ट है सूर्य का पर्याय आपको बताना है जो नहीं है। भास्कर, मयंक, दिवाकर, सविता।
क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा यहाँ पे मयंक, ठीक है। नेक्स्ट आइए, प्रत्येक का संधि विच्छेद, प्रति प्लस एक, प्रत्यय धन एक, प्रत्यय धन एक, प्रत्यय प्रतिधन एक। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा प्रतिधन एक। नेक्स्ट है, जो शास्त्र जानता है वह कहलाता है क्या? जानकार, शास्त्रज्ञ, विद्वान या शास्त्र ज्ञाता? क्या हो जाएगा? ए हो बी हो जाएगा शास्त्रज्ञ। नेक्स्ट है, पुराण में एक प्रत्यय संयुक्त होकर शब्द बनाता है कौन सा? पौराणिक, पौराणिक, पुराणिक या फिर पौराणिक? बताइए, बहुत ही आसान है। क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा पौराणिक, ठीक है। नेक्स्ट है, हाथ से हथियाना, यानी कि हाथ से हथियाना, लात से लतियाना संज्ञा में बनने वाली क्रिया को क्या कहेंगे? प्रेरणार्थक, पूर्वकालिक, संयुक्त क्रिया या फिर नाम धातु क्रिया? क्या हो जाएगा इसका? डी हो जाएगा नाम धातु क्रिया। नेक्स्ट है, मीठा विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनती है कौन सी? मिठापा, मिठास, मिठाई या मिठास? क्या होगा आंसर? डी हो जाएगा मिठास। नेक्स्ट है, कोई आया है वाक्य में कोई किस प्रकार का सर्वनाम है? प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक या अनिश्चयवाचक? क्या हो जाएगा इसका? डी हो जाएगा अनिश्चयवाचक। नेक्स्ट है, निम्न में से तत्पुरुष समास कौन सा है? प्रतिदिन, कोना कोना, पथभ्रष्ट, मारपीट। क्या होगा तत्पुरुष? पथभ्रष्ट यानी पथ से भ्रष्ट। नेक्स्ट है, प्रार्थना पत्र के समापन पर क्या लिखा जाता है? भवदीय, स्नेहाकांक्षी, आपका विश्वास पात्र या शुभचिंतक। प्रार्थना पत्र दिया हुआ है, याद रखना।
क्या हो जाएगा? ए। विश्वास पात्र, स्नेहाकांक्षी, शुभचिंतक, ये तो जब हम किसी रिलेटिव को लिखेंगे तब इस तरह के लिख सकते हैं, यानी कि इनफॉर्मल, ठीक है। यहाँ पे फॉर्मल में हम लिखेंगे भवदीय, जब हम किसी से प्रार्थना कर रहे हैं। नेक्स्ट है, भक्तिकालीन संत परंपरा के प्रसिद्ध कवि कौन थे? जयशंकर प्रसाद, मीरा, बिहारी या कबीर? क्या हो जाएगा? डी हम्म कबीर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, पावक और अग्नि शब्दों के मध्य क्या संबंध है? अवनामी, सब समनामी, पर्यायवाची या विलोम? क्या हो जाएँगे? ये दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, शोक किस रस का स्थायी भाव है? रौद्र, वात्सल्य, करुण या वीर? क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, करुण। नेक्स्ट है, वह विद्यार्थी नहीं आया वाक्य में वह कौन सा विशेषण है? सार्वनामिक, परिमाणबोधक, गुणवाचक या संख्यावाचक? ए हो जाएगा सार्वनामिक, ठीक है। नेक्स्ट है, अज्ञ का विपरीतार्थक बताइए। विज्ञ, अनज्ञ, सर्वज्ञ या सद्रज्ञ? क्या हो जाएगा इसका विपरीतार्थक? विज्ञ, ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, बहिरंग का विलोम शब्द क्या होगा? सौरंग, बहुरंग, सवरंग या अंतरंग? डी हो जाएगा अंतरंग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में एक में अपादान कारक के विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हुआ है। ए है, मेज पर रखा हुआ गिलास का पानी बहुत शीतल था। दूसरा है, दुधवा पार्क में बहुत से दर्शनीय जीव निवास करते हैं। तीसरा है, पैरों से चलना यात्रा, समुदाय से चलना समाज तथा देश और काल से चलना इतिहास कहलाता है। फोर्थ है, आकाश से गिरी एक बूंद कहीं मोती कहीं विष तो कहीं कीचड़ बनी।
क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी होगा, क्योंकि यहाँ पे अपादान की बात करें और अपादान में क्या आता है? हमारा से आता है, और से अलग होने के लिए। तो आकाश से गिरी एक बूंद, आकाश से अलग हो रही है वो, ठीक है, से ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है स्फूर्ति का तद्भव बताना है। सुफित, सौफिती, फुर्ती या स्फीति। क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा फुर्ती। नेक्स्ट देखिए, तुरंग शब्द का पर्यायवाची आपको बताना है। शशः, वाजी, कुरंग या शार्दूल। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा वाजी। नेक्स्ट है, निम्नांकित शब्दों में एक स्त्रीलिंग शब्द है। रस्सा, सूत, धागा, डोर। क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग डोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में एक में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है, वो आपको बतानी है कौन है। लड़की सिल रही है, राम सो रहा है, मैं चला, वह नहाता है। बताइए क्या हो जाएगा? सकर्मक, वह सो रहा है। ठीक है। हिंदी दिवस मनाने की तिथि बताइए। चौदह सितंबर, छब्बीस जनवरी, चौदह अगस्त या चौदह नवंबर। ए हो जाएगा चौदह सितंबर। नेक्स्ट है, जैसा करोगे वैसा भरोगे में कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम या संबंधवाचक सर्वनाम। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा संबंधवाचक सर्वनाम। संबंध है ना दोनों का एक दूसरे से। नेक्स्ट है, छ के बारे में सही नहीं है, क्या सही नहीं है? तालव्य ध्वनि है, कंठ है, महाप्राण है या अघोष ध्वनि है? बताइए क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा कंठ है, छ कंठ से बोलते हैं। ठीक है। भवानी का पुल्लिंग बताइए। भवदेव, भवन, देव और भव।
डी हो जाएगा यहाँ पे भव। नेक्स्ट है, उत्पत्ति की दृष्टि से हिंदी शब्द समूह को कितने वर्गों में बांटा जाता है? पाँच, तीन, चार, दो। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए पाँच। नेक्स्ट है, जो कठिनाई से प्राप्त किया जा सके शब्द समूह के लिए एक शब्द बताइए। दुर्बोध, दुर्गम, दुर्लभ या दुसाध्य। सी हो जाएगा दुर्लभ। नेक्स्ट है, वे शब्द जो विभिन्न पदों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं कहलाते हैं क्या? सर्वनाम, विस्मयादि बोधक, समुच्चय बोधक या संबंध बोधक। सी होगा यहाँ पे समुच्चय बोधक। नेक्स्ट है, किस वर्ग के व्यंजन अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं? चा वर्ग, टा वर्ग, का वर्ग या या वर्ग। क्या हो जाएगा? डी या वर्ग। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? अस्तित्व, थकावट, बेईमान या हरियाली। क्या हो जाएगा? सी बेईमान। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण नहीं है? बहुत, नरम, ईमानदार या सुगंधित। देखिए बहुत को छोड़ के बाकी सब में गुण बता रहा है कि नरम है, ईमानदार है, सुगंधित। बहुत क्या है, एक संख्या हो गई, ठीक है, अनिश्चयवाचक संख्या। हमें हम कह नहीं सकते कितनी संख्या, बट संख्या है ये। नेक्स्ट है, निम्न निम्नांकित में से कौन सा शब्द अग्नि शब्द का पर्याय नहीं है? पावक, अनल, अमी या वही। देखिए अमी नहीं है, ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा? डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, सूत शब्द का तत्सम शब्द क्या होगा? पीटना, धागा, सूत्र या नीच। सूत का हो जाएगा सूत्र। नेक्स्ट है, आध्यात्मिक शब्द का विलोम क्या होगा? आत्मा से परे, आध्यात्मिक, आत्मिक या भौतिक।
भौतिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आइए, अब यहाँ पर आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। कभी भी अपने मित्र की उन्नति पर डैश ना करो, क्या वैराग्य, अहंकार, द्वेष या ईर्ष्या? क्या नहीं करना चाहिए हमें? ईर्ष्या, यानी कि जेलस नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द शुद्ध रूप है? उज्ज्वल, उज्ज्वल, उज्ज्वल या फिर ये इस तरह से उज्ज्वल, कौन सा हम सही बोलेंगे? ए हो जाएगा उज्ज्वल, ठीक है। नेक्स्ट है, जब मीरा पढ़ती है तो मोहन सोता है, रचना के आधार पर वाक्य का प्रकार बताइए। मिश्र, आज्ञावाचक, सरल या संयुक्त? क्या हो जाएगा? ए, मिश्र वाक्य। नेक्स्ट है, साँझ होते ही पक्षी अपने अपने नीर को लौट आते हैं, वाक्य में रेखांकित शब्द के स्थान पर सही शब्द का प्रयोग कीजिए। जगह, वृक्ष, नीड़ या फिर स्थान बताइए। क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा नीड़, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? विशिष्ट, कृतज्ञ, प्रतिज्ञा या शुष्क? ए हो जाएगा विशिष्ट। नेक्स्ट है, दुरुपयोग शब्द में किस उपसर्ग का उपयोग है? दुरु, दुरु, दुर्र या दु? क्या हो जाएगा? दुर्र, ठीक है। अब यह धर्मा, धर्मावलंबी शब्द किस प्रकार निर्मित हुआ बताइए। धर्म धन अलंबी, धर्मा धन अवधन लंबी, धर्म धन अवलंब धन ई या फिर धर्मा प्लस वलंबी, बताइए कौन सा सही है? सी यहाँ पे सही हो जाएगा, धर्म धन अवलंब धन ई, ठीक है। नेक्स्ट है, आन प्रत्यय से बनने वाला शब्द कौन सा है? लगान, आनंद, आन बान या फिर आनंद? क्या हो जाएगा? ए, लगान, ठीक है। जिसकी लाठी उसकी भैंस में लाठी और भैंस संज्ञाएँ हैं, शेष दोनों शब्द क्या हैं? क्रिया, क्रिया विशेषण, सर्वनाम या विशेषण?
क्या हो जाएगा? सर्वनाम, सी। नेक्स्ट है, लाल से निर्मित होता है लाली तो काला से क्या होगा? कालिमा, कलूटा, काली या कालापन, बताइए। सेम है, लाल से लाली बनाए तो काला से काली बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा हमारा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी, ठीक है। रोना का सकर्मक क्या होगा? रुलाना, कोई नहीं, रोता या रूला। ए हो जाएगा रुलाना। नेक्स्ट है, आवाज उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? क्रोध करना, चीखना, जोर से बोलना या विरोध करना। डी हो जाएगा यहाँ पे हमारा विरोध करना। नेक्स्ट है, षडानन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? षड धन आनन, षड़ा धन नन, षट धन आनन या षट धन आनन। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा षट धन आनन। नेक्स्ट है, गाकर खाकर क्रियाओं को क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया, अकर्मक क्रिया, सहायक क्रिया या सकर्मक क्रिया। गाकर खाकर क्रियाओं को हम बोलेंगे पूर्वकालिक, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, एक वाक्य अशुद्ध है वो बताना है हमें। उसके अंग अंग सजाए गए, यह सब आपकी कृपा है। उसने मुझे दिल्ली दिखाई, वह बुद्धिमती स्त्री है। बताइए। क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा ए, उसके अंग अंग सजाए गए, ये गलत है, ठीक है। B'Ed Entrance Exam के 2019 के पेपर की स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। देखिए यहाँ पे विलोम शब्द हमसे पूछे गए हैं, अब हमको इनके विलोम शब्द बताने हैं। तो क्या है अभिसरण? अभिसरण का बताइए क्या होगा? सायास, अपसरण, प्रसारण या प्रतिरक्षण। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा अपसरण। नेक्स्ट है सुषुप्त। सुषुप्त का क्या होगा? श्रेष्ठ, जागृत, मृत या कृतघ्न।
ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे जागृत, ठीक है। नेक्स्ट बताइए, गत रविवार को वह मुंबई जाएगा, आने वाले रविवार को वह मुंबई जाएगा, आगामी रविवार को वह मुंबई जाएगा या पूर्वार्ध रविवार को वह मुंबई जाएगा? कौन सा सही है? देखिए यहाँ पर सी सही हो जाएगा, आगामी यानी आने वाले, ठीक है, आगामी रविवार को वह मुंबई जाएगा। नेक्स्ट है, आपकी शंकाओं का निराकरण हो जाना चाहिए, आपकी शंकाओं का समाधान हो जाना चाहिए, आपकी शंकाओं का सम्मान हो जाना चाहिए या फिर आपकी शंकाओं का वरदान हो जाना चाहिए। क्या होगा? बहुत ही सिंपल है, बहुत ही अलग-अलग दिए हैं तो इजीली आप बता सकते हैं। बी हो जाएगा, क्योंकि शंका या परेशानी होती है तो उनका समाधान ही होता है, इसलिए आपकी शंकाओं का समाधान हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है, यहाँ पर आपको वाक्यांशों के लिए एक शब्द चुनना है, ठीक है। दिशा ही जिनके वस्त्र हैं, विशंबर, दिक्पाल, पैगंबर या फिर दिगंबर, बताइए क्या होगा? डी हो जाएगा, उन्हें वो दिगंबर कहलाते हैं। नेक्स्ट है, युद्ध की इच्छा रखने वाला मुमुक्ष, बहु, बहुश्रुत, युयुत्स या फिर मौक्तिक। क्या हो जाएगा? सी, युयुत्स, ठीक है। नेक्स्ट है, आमलक का तद्भव शब्द है आदर्शिका, आम्र, आपाक या आंवला। क्या हो जाएगा? सत्तावन का डी, आंवला। नेक्स्ट है, तिनका का तत्सम शब्द आपको बताना है, बताइए। तृण, तिक्त, ताम्र, त्वरित। देखिए यहाँ पे ए राइट आंसर होगा तृण। नेक्स्ट है, विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? क्रिया, प्रविशेषण, विशेष्य या फिर सर्वनाम। देखिए विशेषण की जो विशेषता बताए उसे कहेंगे प्रविशेषण, ठीक है। नेक्स्ट है, परिश्रमी शब्द में कौन कौन से विशेषण का बोध होता है? संख्यावाचक, परिमाणवाचक, परिमाणवाचक या फिर गुणवाचक। परिश्रमी क्या है उसके लिए? उसका गुण है, ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, मंदिर का पर्यायवाची है देवगृह, परमधाम, निर्वाण या परमपद। क्या हो जाएगा? ए, देवगृह। नेक्स्ट है, तृष्णा का पर्यायवाची है मकरंद, सहचर, रसिका या लिप्सा।
तृष्णा का हो जाएगा लिप्सा। नेक्स्ट है राजपुत्र में कौन सा समास है? बहुब्रीहि, द्विगु, तत्पुरुष या फिर कर्मधारय। सी हो जाएगा यहाँ पे तत्पुरुष। नेक्स्ट देखिए, सच्चिदानंद शब्द में आपको संधि विच्छेद बताना है। क्या होगा इसका? ए हो जाएगा सत धन चित धन आनंद। नेक्स्ट है जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? सी हो जाएगा विभत्स। नेक्स्ट है सूरज को दीपक दिखाने का क्या अर्थ है? रोशनी में अंधकार होना, किसी व्यक्ति की तुच्छ प्रशंसा करना, प्रभाव स्थापित करना या सम्मान बढ़ाना। बी हो जाएगा किसी व्यक्ति की तुच्छ प्रशंसा करना, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी द्रविड़ परिवार की भाषा है? उड़िया, बांग्ला, असमिया या कन्नड़? डी हो जाएगा यहाँ पे कन्नड़। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे आपको शुद्ध वर्तनियां बतानी है। भौगोलिक, भौगोलिक, भूगोलिक या फिर भूगोलिक। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा भौगोलिक। नेक्स्ट है सिक्सटी नाइन, प्रफुल्लित, प्रफुल्लित, प्रफुल्लित या फिर प्रफुल्लत। सी यहाँ पे हो जाएगा प्रफुल्लित, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, अब यहाँ पर आपको बताना है विकल्प का सही चयन करना है। स्वावलंबन मनुष्य को आत्मनिर्भर ही नहीं बनाता बल्कि उसमें डैश भी जगाता है। क्या? विवेक, आत्मविश्वास, परिश्रम या आत्मबल। बी हो जाएगा आत्मविश्वास। नेक्स्ट है बीड़ा उठाना क्या होता है? दृढ़ संकल्प करना, भार उठाना, मेहनत करना या कठोर परिश्रम। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा दृढ़ संकल्प करना। नेक्स्ट है मनोज का पीसीएस में चयन हो गया, समझो उसने गढ़ जीत लिया। गढ़ जीत जाना का क्या अर्थ है? इसका मतलब होता है कठिन कार्य पूरा करना, ठीक है। नेक्स्ट है ड़, ड़, ण और ना माँ को कौन से व्यंजन कहते हैं? स्पर्श, उत्क्षिप्त, अंतस्थ व्यंजन या अनुशासिक। मैंने इनके ऊपर डिटेल में नोट्स वाली वीडियो बना रखी है तो देख लीजिएगा।
उसमें ये वाला चैप्टर आपका पूरा कंप्लीट है। डी हो जाएगा, ये हमारे अनुशासिक व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए, वह आया और मैं चला गया, इस वाक्य में अवयव क्या है? संबंध बोधक, विस्मय बोधक, समुच्चय बोधक या फिर आधार बोधक? सी हो जाएगा, ये समुच्चय बोधक है, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है जो कि कालवाचक क्रिया विशेषण है? बारी बारी, भीतर, आज या यथासंभव। क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा आज, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्यों को पहचानिए। श्रीमती गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, मेरे ऊपर कृपा करें, मेरे घर के सामने पाठशाला है, वहां भारी भीड़ थी। बताइए क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा, मेरे ऊपर कृपा करें। नेक्स्ट, अब आपको मिश्र वाक्य देखने हैं, इसमें कौन सा है? प्रातःकाल होने पर चिड़िया चहचहाने लगती है, सुबह पहली बस पकड़कर शाम तक लौट आओ, जो विद्यार्थी परिश्रमी वह अवश्य सफल होगा, या फिर राजकुमार ने भाई को मार डाला और स्वयं स्वयं और स्वयं राजा बन गया। बताइए मिश्र कौन सा है? ये हो जाएगा सी, ठीक है। जो परिश्र विद्यार्थी परिश्रमी है वह अवश्य सफल होगा। नेक्स्ट आइए, निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग रहित शब्द है? संयोग, विदेश, अत्यधिक, सुरेश। डी हो जाएगा सुरेश, ठीक है। नेक्स्ट आइए, गर्भ शून्य शब्द में कौन सा समास है? कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष या अपादान तत्पुरुष। क्या हो जाएगा? गर्भ शून्य, कर्ता ने कर्म को करण से। क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट है, सब्जबाग दिखाना का क्या अर्थ है? प्रभावित स्थापित करना, लालच देकर बहकाना, विवेक खो देना या फिर होश उड़ जाना। इसका देखो राइट आंसर हो जाएगा बी, लालच देकर बहकाना। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर आपको संधि विच्छेद बताना है सही। अधि धन कांश, अनु धन दित, प्राणा धन याम, त्रिपुर धन अरि। बताइए क्या हो जाएगा? त्रिपुर धन अरि, ठीक है। अब पंचानन में कौन सा समास है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, द्विगु या कर्मधारय।
बी है यहाँ पर बहुब्रीहि, ठीक है। तीन तेरह करने का क्या मतलब होता है? पृथकता की बात करना, जैसे को तैसा, गुस्सा करना या पूरी तरह फट जाना। देखिए तीन तेरह का मतलब है पृथकता की बात करना, ठीक है। नेक्स्ट है हसुए के ब्याह में खुरपे की का गीत। शान, शादी में गीत गाना, जश्न मनाना, असंगत बातें करना या निचले स्तर की बातें करना। सी हो जाएगा असंगत बातें करना। नेक्स्ट बताना है देव्यर्पण का संधि विच्छेद क्या होगा? देवधन अर्पण, देवी धन अर्पण, दे धन अर्पण या फिर दैव्य धन दैव्य धन पण। देखिए बी हो जाएगा यहाँ पे देवी धन अर्पण, देव्य अर्पण हुआ है क्योंकि ई और आ मिलके या बने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पुस्तकीय शब्द में प्रत्यय बताना है। पुस्तकीय, ई की साउंड आ रही है ना, क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा ई है। नेक्स्ट है स्वतंत्रता सबको प्यारी होती है, वाक्य के रेखांकित शब्द का संज्ञा भेद बताना, यानी कि स्वतंत्रता में कौन सा संज्ञा भेद है? जातिवाचक, भाववाचक, गुणवाचक या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर बात करें 87 की तो बी हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे स्वतंत्रता जो है वो एक भाव है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्वतंत्रता सबको प्यारी होती है, ये एक भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। तो हो जाएगा। नेक्स्ट है मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? उत्तम पुरुष, मध्य पुरुष, अन्य पुरुष या फिर इनमें से कोई भी नहीं। बताइए मुझे, मैं सर्वनाम आपको यहाँ पर बताना है, क्या होगा मुझे का सर्वनाम। इसका देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए, जो कि हो जाएगा यहाँ पे उत्तम पुरुष, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण, विशेष्य, प्रविशेषण या फिर उपमान, बताइए। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी, विशेष्य। नेक्स्ट है मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएँ क्या कहलाती हैं? संयुक्त धातु, द्विकर्मक, साधित या फिर समस्त।
सी हो जाएगा साधित सकर्मक धातु। नेक्स्ट है प्रेम वाटिका किसकी काव्य कृति है? रसखान, नरहरिदास, आलम या भारतेंदु हरिश्चंद्र? ए हो जाएगा रसखान, ठीक है। अब आपको बताना है जो अली शब्द है उसमें अन, अली शब्द का अनेकार्थी कौन सा नहीं होगा? सखी, भ्रमर, रूपसी या बिच्छू? क्या हो जाएगा? रूपसी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, त, थ, द, ध और सा आदि का उच्चारण स्थान है। तालव्य, दंत्य, मूर्धन्य या दंतोष्ठ है। क्या हो जाएगा? बी, दंत्य। नेक्स्ट है निम्नांकित में कौन सा शब्द पुल्लिंग रूप में प्रयुक्त नहीं होता? हाथी, दही, नदी या पानी? देखिए नदी स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है इसलिए सी हो जाएगा। सप्त प्लस ऋषि इससे बनी संधि है। दीर्घ, यण, व्यंजन या गुण। क्या हो जाएगा? सप्त प्लस ऋषि हो जाएगा हमारा गुण संधि। नेक्स्ट है बाढ़ पीड़ितों की सहायता के संबंध में पत्र लिखा जाता है। लेखाधिकारी महोदय को, जिलाधिकारी महोदय, कुलपति महोदय या आचार्य महोदय, बताइए। देखिए वहां के जिलाधिकारी को लिखेंगे, ठीक है, ऑप्शन बी। ठेले पर हिमालय किसकी विधा की रचना है? निबंध, कहानी, उपन्यास या यात्रा वृत्तांत? क्या है ये? एक निबंध है। नेक्स्ट है इनमें से कौन सा कवि अष्टछाप का नहीं है? सूरदास, कुंभनदास, नंददास या फिर रैदास? क्या हो जाएगा? डी, रैदास। नेक्स्ट है किस वाक्य में अपादान कारक है? राम ने रावण को तीर मारा, मोहन ने अब नहीं गाया जा, मोहन से अब नहीं गाया जाता, हिमालय से गंगा निकलती है या चाकू से फल काटो। देखिए अपादान में क्या होता है, से आता है और वो भी अलग होने के लिए। तो यहाँ पे हिमालय से गंगा निकलती है, हिमालय से गंगा क्या है, अलग हो रही है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कि हिमालय से गंगा निकलती है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में अशुद्ध वर्तनी आपको बतानी है। आंगन, मुश्किल, पच्चीस या ईर्ष्या। क्या हो जाएगा?
ये हो जाएगा आँगन, ठीक है। तो ये था हमारा 2019 का पेपर हिंदी का। होप यहाँ पर आपको क्वेश्चंस से पूरा आइडिया लग गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। करेंगे B.Ed Entrance Exam के 2020 के प्रीवियस पेपर की, जो कि हमारा हिंदी का है। बात करेंगे हिंदी में कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो कि आपके 2020 में पूछे गए थे, जिससे कि आपकी आ, इस साल की तैयारी अच्छे से हो पाए। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, My Commerce Info के नाम से है। और दूसरा टेलीग्राम ग्रुप हमारा My Commerce Info discussion के लिए है, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी क्वेरी को वहाँ भी पूछ सकते हैं। स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको एक आइडिया लगेगा कि किस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था वो है, इनमें से पृथ्वी का कौन सा शब्द है? तद्भव, विदेशस, तत्सम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है पृथ्वी शब्द जो है वो कैसा शब्द है। बताइए, आंसर करिए, फिर मैं आपको इसके बारे में और समझाऊँगी। देखिए तत्सम दो शब्द से मिलकर बनता है, तत् प्लस सम, और जिसका अर्थ होता है उसके समान अर्थात संस्कृत के समान। संस्कृत में ऐसे शब्द जो कि ज्यों के त्यों प्रयोग में लिए जाते हैं उनको तत्सम शब्द कहते हैं। तो आप यहाँ पे समझ ही गए होंगे, जैसे अग्नि को अग्नि ही बोलते हैं, वायु, माता, प्रकाश, सूर्य, पृथ्वी आदि, ये सब हमारे क्या हैं, तत्सम शब्द हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसका तद्भव रूप की अगर बात करें तो ये भी आप लिख सकते हैं, इसका तद्भव रूप है पृथ्वी, इसको इस तरह से लिखते हैं, तद्भव वाह है ये, ठीक है, पृथ्वी। ओके, नेक्स्ट है संप्रदान कारक का परसर्ग है। अब संप्रदान कारक का परसर्ग क्या है, तो आपको पहले कारक पता होने चाहिए और आंसर करिए क्या होगा इसका। देखिए आपको ये याद होना चाहिए, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, यहाँ पे क्या पूछा है, संप्रदान, तो के लिए हो जाएगा। अपदान से, करण में भी से है, अपदान में भी से है, लेकिन अपदान में जो से होता है वो अलग होने के लिए होता है। मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, अलग होने का मतलब है जैसे कि पेड़ से पत्ता गिरा, वो उससे अलग हो गया, बच्चे स्कूल से निकले, यानी कि बच्चे स्कूल से अलग हो गए, तो वहां पे अपदान कारक है, ठीक है। यहाँ पे संप्रदान पूछा है तो इसके लिए आ जाएगा कि ऑप्शन डी हमारा राइट है। नेक्स्ट है, मैं चित्र बना रहा हूँ वाक्य में काल कौन सा है, बताइए, भविष्य है, भूत है, अनिश्चित है या फिर वर्तमान है।
देखिए यहाँ पे चित्र बना रहा हूँ है, यानी कि वो कार्य अभी चल रहा है, वो अभी कार्य समाप्त नहीं हुआ है, ठीक है। स्टार्ट तो हो चुका है और चल भी रहा है लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ है, तो यहाँ पे है वर्तमान कारक, ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आलू किस भाषा का शब्द है? पुर्तगाली, चीनी, अरबी या फिर अंग्रेजी? ये पुर्तगाली शब्द बहुत पूछे जाते हैं, तो मैं आपको कुछ अभी इंपॉर्टेंट बताऊंगी, उनको नोट कर लीजिएगा, हो सकता है एग्जाम में उन्हीं में से पूछ लिए जाएं। देखिए यहाँ पर बात करें आलू किस भाषा का शब्द है, तो ये आलू एक पुर्तगाली शब्द है, ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट है। इसमें कुछ और शब्द भी हैं, वो भी नोट कर लीजिए, जैसे कि ऑलपिन, अलमारी, इस्पात, गोदाम, पिस्तौल, पिस्तौल बहुत बार पूछा जाता है, तंबाकू, काजू, संतरा और मिस्त्री, ये सब हमारे पुर्तगाली शब्द हैं और लौट फिर के ये पूछ लिए जाते हैं, जिसमें पिस्तौल तो बहुत बार पूछा गया है। तो ये सब नोट कर लीजिएगा अपने एग्जाम में और जब भी रिवीजन करें इनका रिवीजन करें जिससे कि आपको याद हो जाए। नेक्स्ट है, श व का उच्चारण स्थान है दांत, मूर्धा, तालु या फिर कंठ। बताइए, ये भी मैं आपको थ्योरी क्लासेस में समझा चुकी हूँ पूरा। देखिए जो हमारा कठोर तालु होता है उसके मध्य का भाग हमारा मूर्धा कहलाता है। जब हमारी जो जीभ है वो उल्टी हुई नोक पर निचला भाग मूर्धा से स्पर्श करता है, तब ऐसी स्थिति में मूर्धन्य व्यंजन हमारे निकलते हैं, जैसे कि टा, ठा, ड, ढ, ड़, श, ये सब क्या है हमारे मूर्धन्य हैं। तो यहाँ पे शाह का जो उच्चारण है वो जिहा मूर्धा को स्पर्श करते हुए निकला है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा, मूर्धा हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ है? अति प्रसन्न होना, फूल की तरह खिलना, दुर्लभ वस्तु, सुगंधित होना। बताइए। देखिए गूलर का फूल होने का मतलब यहाँ पर ये होता है कि कोई भी दुर्लभ वस्तु है उसका मिल जाना। जैसे कि आप ये भी समझ सकते हैं आज के समय में लक्ष्मण जैसे भाई का मिलना, वो भी एक गूलर के फूल के समान है। तो यहाँ पे दुर्लभ वस्तु इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग किया जाएगा? ई ए, ई, इक या आ। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, पहले सुत का आप पर्याय वो सॉरी विलोम शब्द देखिए क्या होगा, या स्त्रीवाचक।
देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, क्योंकि सुत का स्त्रीवाचक होता है सुता, ठीक है, और सुता आ की आवाज आ रही है तो डी ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, पैरों से लेकर सिर तक का एक शब्द क्या होगा? आद्योपांत, आपादमस्तक, नतमस्तक या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए। पैरों से लेकर सिर तक की बात कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, आपाद मस्तक। आधोपांत और नतमस्तक का भी मीनिंग आप नोट कर लीजिए। आधोपांत का मतलब होता है आदि से लेके अंत तक, और नतमस्तक का मतलब होता है किसी के सम्मान में हम सिर झुकाते हैं तो उसे बोलते हैं नतमस्तक, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपाद मस्तक हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, काव्य में भाव तथा कला के सौंदर्य को बढ़ाने वाले कारक कहलाते हैं रस, छंद, चौपाई या फिर अलंकार। बताइए। देखिए काव्य में किसी भी भाव या कला के सौंदर्य को जब भी कोई बढ़ाता है तो उसको हम बोलते हैं अलंकार। जैसे कि अनुप्रास हो गया, यमक हो गया, श्लेष हो गया, ये सब कैसे हमारे अनुप्रास अलंकार, वो सॉरी शब्दालंकार हैं, यानी कि ये अलंकार भी दो तरह के होते हैं। तो ये है हमारे शब्दालंकार। दूसरा होता है अर्थालंकार, जैसे कि उपमा हो गया, रूपक हो गया, उत्प्रेक्षा हो गया, ये अर्थ अलग निकालते हैं। और अनुप्रास, यमक और श्लेष में क्या होता है, शब्द होते हैं जिनका अलग-अलग मीनिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी अलंकार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग निबंधकार हैं हरिशंकर परसाई, जयशंकर प्रसाद, आचार्य राम प्रसाद शुक्ल या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। बताइए। देखिए हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंगकार व्यंग निबंधकार की बात करें तो वो है हरिशंकर परसाई, तो नोट कर लीजिए। और यहाँ पर देखिए इनके कुछ व्यंग निबंध हैं, उनको भी नोट कर लीजिए। हो सकता है इस बार एग्जाम में वो पूछ ले जाएं, क्योंकि हर बार एग्जाम में इसी तरह का पैटर्न चलता है। जो ऑप्शंस होते हैं प्रीवियस पेपर के, वो इस बार के क्वेश्चन बना दिए जाते हैं। तो नोट कर लीजिए, बेईमान की परत, प्रेमचंद के फटे जूते, वैष्णव की फिसलन, पगडंडियों का जमाना, सदाचार का ताबीज, विकलांग श्रद्धा का दौर, ये सब इनके द्वारा लिखे गए निबंध हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, षडानन शब्द के सही संधि विच्छेद का विच्छेद पर सही निशान लगाइए। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया, पिछली बार क्या किया था, इसकी संधि पूछ ली थी कि इसमें कौन सी संधि है, ठीक है। तो घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो आपको हर क्वेश्चन पर उनके ऑप्शंस पर ध्यान देना है। बताइए क्या होगा इसका आंसर।
देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, षट प्लस आनंद, यानी कि षट धन आनंद, ठीक है। नेक्स्ट है चक्रधर, ये क्या है? ऋण है, यौगिक है, योग ऋण है या फिर विदेशी है? देखिए जब हम चक्रधर की यहाँ पे बात कर रहे हैं तो पहले आप इनके मीनिंग समझ लीजिए कि यौगिक, ऋण ये क्या होते हैं। देखिए वे शब्द जो यौगिक होते हैं परंतु उनका अर्थ विशेष होता है तो योग रूढ़ कहलाते हैं। ये सामान्यतः अर्थ को प्रकट ना करके किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, इसलिए ना योग रूढ़ कहते हैं। जैसे कि चक्रधर है, चक्रधर का मतलब क्या है? चक्र प्लस धन, यानी कि जिसने चक्र को धारण किया है, अर्थात भगवान विष्णु। अलग मीनिंग निकला तो यहाँ पे योग रूढ़ है, यानी कि जो इनमें शब्द है उन शब्द का कोई तीसरा मीनिंग निकलेगा, वो हमारा कहलाता है योग रूढ़, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है। I hope यहाँ तक आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हो रहे हैं। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए जिससे कि उनको भी इसका बेनिफिट मिले, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अनिश्चयवाचक सर्वनाम क्या है? कुछ, कौन, यह या फिर क्या, बताइए। देखिए यहाँ पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम की बात करें तो ये है कुछ, क्योंकि कुछ में हमें अभी पता नहीं है क्या, हमने कहा कुछ, ठीक है, जबकि कौन, यह, क्या, इसमें निश्चयवाचक सर्वनाम है, इसमें पता है हमें क्या चीज है, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संबंध बोधक अव्यय किसके साथ प्रयुक्त होते हैं? संज्ञा अथवा सर्वनाम के, विशेषण के, क्रिया के या फिर काल के, बताइए। देखिए राइट आंसर है इसका ए, संज्ञा अथवा सर्वनाम के, ठीक है। नेक्स्ट है, स्थायी भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाला कारक कौन सा है? आलंबन, उद्दीपन, विभाव या फिर अनुभाव। देखिए यहाँ पे स्थायी भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाले कारक के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा विभाव, ठीक है। विभाव दो प्रकार के होते हैं, ये भी नोट कर लीजिए, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव, ठीक है। नेक्स्ट है, जब मैंने आपको इम्पोर्टेंट कुछ पंक्तियां बताई थी तो वहां मैंने ये आपको बताया था, ये एग्जाम में बहुत पूछी जाती हैं। ज्यो ज्यो निहारिये नैरे है नैनाही, त्यों त्यों खरी निकरे सा निकाई, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, अनुप्रास या फिर पुनरुक्ति।
देखिए आप नोट कर लीजिए, जब भी किसी भी लाइन में ज्यों ज्यों त्यों त्यों इस तरह के वर्ड आते हैं तो वहां पे पुनरुक्ति अलंकार होता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द हमारा शुद्ध है? उज्जवल, दीपक, मूर्ति या इनमें से कोई नहीं? बताइए क्या होगा आंसर। देखिए राइट आंसर है इसका डी, इनमें से कोई नहीं। देखिए उज्जवल कैसे लिखा जाता है, नोट कर लीजिए, ये बहुत बार पूछा जाता है। उ ज ज वल, यानी कि दोनों जा आधे होंगे। दीपक बड़ी की मात्रा होगी, मूर्ति इसमें भी बड़ी की मात्रा होगी, ठीक है। ये इस तरह लिखे जाते हैं, तो कोई भी शब्द यहाँ पर शुद्ध नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नांकित एक शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है। अतिक्रमण, प्रतिक्षण, सुगम, दर्शन। बताइए किसमें उपसर्ग नहीं लगा है। देखिए यहाँ पे बात करें तो देखिए अतिक्रमण, अति यहाँ पे उपसर्ग है, प्रतिक्षण प्रति है उपसर्ग, सुगम सु यहाँ पर है, लेकिन दर्शन में नहीं है। दर्शन किससे बना है? दृश्य। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं नाटक और प्रहसन, नाटक और कहानी, नाटक और व्यंग, प्रहसन और कहानी। बताइए क्या होगा आंसर। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, नाटक और प्रहसन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये चिन्ह क्या है? लाघव चिन्ह है, पुनरुक्ति बोध चिन्ह है, आदेश चिन्ह है या फिर हंसपद है? बताइए। ध्यान से देखिए इस चिन्ह को, आपने ऐसा चिन्ह ये देखा होगा, इसका क्या मतलब होता है? देखिए इस तरह के चिन्ह तब लिखे जाते हैं जब ऊपर कोई चीज हमने ऐसी लिखी होती है जिसको नीचे भी सेम वैसा ही लिखना है, लेकिन हम वो लिखना नहीं चाहते। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैंने लिखा, मैंने लिखा बार, अब मुझे नीचे भी बार लिखना है तो मैंने ऐसे कर दिया। फिर मैंने लिखा हर, फिर मेरे को नीचे भी यहाँ पे हर लिखना है तो मैंने ऐसे कर दिया। तो यानी कि कोई भी शब्द जो हमें दोबारा लिखना है लेकिन सेम वही लिखना है, लेकिन वो ना लिख के जब हम ये चिन्ह लगा देते हैं तो इस चिन्ह को बोला जाता है। बताइए क्या होगा।
ये चिन्ह कहलाता है पुनरुक्ति बोध चिन्ह, ठीक है? तो ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट है, प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं। जब मैंने आपको इम्पोर्टेंट ये इस तरह के रचना और इनके नाम बताए थे कि इनको क्या-क्या कहा जाता है, तो वहां पे ये भी कराया था, तो वो वीडियो भी जरूर देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद या फिर कबीर, बताइए क्या होगा। देखिए, छायावादी युग के महान कवि थे सुमित्रा नंदन पंत, उनको प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। पंत जी ने प्रकृति के माध्यम से प्रत्येक भाव को बड़ी ही सुंदर तरीके से शब्दों के साथ उकेरा था, इसलिए इन्हें प्रकृति के सुकुमार कवि भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने प्रकृति के लिए बहुत सारे ऐसे चीजें थी, प्रकृति को लेके इन्होंने बहुत सारे लेख लिखे थे, इसलिए इनका नाम ये प्रकृति के सुकुमार कवि रखा गया। तो ऑप्शन यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है, चूहा, स्वान, कबूतर या फिर सिंह। देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो है, होगा डी, स्वाधीनता, स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है, ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अली शब्द के दो अर्थ हैं, बताइए क्या? भौरा सखी, घाट घर, जल पानी, पिता भाई, बताइए क्या होगा। देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, भौरा और सखी। अली को भौरा भी कहा जाता है और अली को सखी भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, वह बहुत बोलती है वाक्य में क्रिया विशेषण है, वह बहुत बोलती या फिर है। क्रिया विशेषण यानी कि क्रिया की विशेषता बताए, वो शब्द आपको बताना है क्या होगा। तो पहले आप ये देख लीजिए कि इसमें क्रिया क्या है और उसकी विशेषता क्या बता रहा है, बताइए क्या होगा आंसर। देखिए यहाँ पे क्रिया है बोलना, और बोलना बहुत क्या है, यानी कि जो बोलती है उसकी विशेषता है बहुत, क्या करती है वो, बहुत बोलती है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी बहुत राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है उज्जवल। देखिए अगर आपने, अ, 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 आपके टाइम भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो, अ, अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको क्वेरी लगती है तो उसको प्लीज छोड़ दीजिए, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे पेपर में ही उसका आंसर होता है। ये आ गया उज्जवल, अगर किसी को अभी ऊपर शुद्ध में पूछा था नहीं आता था तो वो यहाँ देखकर भी इसको टिक कर सकता था सही तरीके से, ठीक है। उज्जवल पंक्ति में संधि है दीर्घ, योग, व्यंजन या फिर विसर्ग, बताइए।
देखिए उज्जवल में बात करें तो यहाँ पर है हमारे व्यंजन संधि, इनके कुछ और शब्द हैं जो कि पूछे जाते हैं एग्जाम में, बहुत नोट कर लीजिए, जैसे कि सज्जन, विपजाल, सज्जाति, ये एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है छायावादी युग के प्रवर्तक है, अभी अभी मैंने आपको समझाया था, जयशंकर प्रसाद हैं, श्रीधर पाठक हैं, सुमित्रा नंदन पंत हैं या फिर राम प्रसाद रामचंद्र शुक्ल हैं। देखिए छायावादी युग के प्रवर्तक माने जाते हैं जयशंकर प्रसाद। इनकी प्रथम रचना थी झरना, जो कि 1918 में आई थी। तभी से कहा जाता है कि छायावादी युग का प्रारंभ हो गया था। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा जयशंकर प्रसाद राइट आंसर है। नेक्स्ट है पावक शब्द उदाहरण है दीर्घ स्वर संधि का, गुण स्वर संधि का, वृद्धि स्वर संधि का या फिर अयादि स्वर संधि का। देखिए पावक की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, अयादि स्वर संधि। इसके आ, कुछ और भी मीनिंग है जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि नयन, ने धन अयन, नई प्लस अख नायक बनता है, पौ धन अन पवन बनता है, पौ धन अख पावक बनता है। ठीक है, तो नयन हो गया, नायक हो गया, पवन हो गया, पावक हो गया, ये एग्जाम में घुमा फिरा के बहुत पूछ ले जाते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा अयादि संधि राइट आंसर है। नेक्स्ट है सामान्यतः काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं? एक, दो, तीन या फिर चार? बताइए क्या होगा। देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, जो कि है दो। अब वो दो कौन कौन से हैं ये भी नोट कर लीजिए, दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। कौन सा? दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। ठीक है, नेक्स्ट है प्रसारण का विलोम शब्द है प्रतिपादन, आरक्षण, अंकुचन, आकुंचन या फिर सदर्शन।
देखिए इनका मीनिंग भी देख लीजिए, प्रसारण का अर्थ होता है फैलाना, तो यानी कि हमें ऐसा शब्द देखना है जिसका अर्थ हो सिकुड़ना। तो आकुंचन का मतलब होता है सिकुड़ना, तो ऑप्शन डी सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोक संस्कृति का जन्म हुआ शहरों में, गांवों में, कस्बों में या फिर विद्यालयों में। बताइए क्या होगा। देखिए लोक संस्कृति का जन्म हुआ था गांव में, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट है, कृपाण शब्द है आगत, देशज, तद्भव या फिर तत्सम। देखिए कृपाण जो है वो तत्सम शब्द है, इसका तद्भव रूप कटार होता है। तो इसके हिसाब से यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन होगा वो डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, तत्सम शब्द। ठीक है। नेक्स्ट है, बुद्धि भ्रमित होना किस मुहावरे का सही अर्थ है? चक्कर में पड़ना, अकल पर पत्थर पड़ना, धोखा खाना या फिर उल्लू बनाना। देखिए बुद्धि भ्रमित होने का मतलब होता है चक्कर में पड़ना। जैसे मेरे मित्र ने एक ऐसे प्रश्न पूछा कि मैं चक्कर में पड़ गया, परंतु उसका जवाब मुझे सूझा ही नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन ए चक्कर में पड़ना, पड़ना। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मुहावरे हैं, बहुत जल्दी जल्दी आंसर करिएगा। सिर से बोझ उतारना, भार टालना, बक्सा रखना, जमीन पर कुछ पटकना या बात पक्की होना। बताइए। देखिए सिर से बोझ उतारने का मतलब होता है अपने से भार टालना, यानी कि जो भी आप पर भार था वो आपने टाल दिया। जैसे कि आ, मेरे ऊपर कर्ज का भार था, उसने माफ कर दिया तो मेरे ऊपर से सारा बोझ उतर गया, तो ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में रूढ़ शब्द कौन सा है? वाचनालय, समतल, विद्यालय या फिर पशु। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन होगा डी वो राइट आंसर हो जाएगा, पशु। ठीक है। नेक्स्ट है, महोत्सव में संधि है, गुण संधि, विसर्ग संधि, अयादि संधि या फिर व्यंजन संधि। देखिए महोत्सव की बात करें तो यहाँ पर गुण संधि इसका राइट आंसर हो जाएगा। ई ई या उ उ तथा री हो तो वह क्रमशः ए ओ अर हो जाता है। तो ये नोट कर लीजिए गुण संधि में, जैसे कि महोत्सव का होता है महाधन उत्सव, यहाँ आ यानी कि बड़ा आ प्लस छोटा उ बने हैं तो ओ हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पे गुण संधि है। नेक्स्ट है, अंबर का विलोम क्या है? अवनी, आकाश, अभिन्न या फिर प्रक्षिप्त।
देखिए, अंबर की बात करें तो इसका विलोम हो जाएगा अवनी, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। लेकिन यहाँ पे अवनी गलत तरीके से लिखा हुआ है, अवनी हमारा इस तरीके से लिखा होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, मुझे कैसा शब्द है? मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, उत्तम पुरुष या फिर प्रथम पुरुष। देखिए, कभी भी कोई भी लेखक या वक्ता अपने लिए कोई भी शब्द प्रयुक्त करता है तो उसे उत्तम पुरुष कहते हैं। मुझे, मैं, हम, ये सारे क्या हैं, ये उत्तम पुरुष हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बहिर्मुखी में समास है, अव्ययी भाव समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। बहिर्मुखी में जो है वो अव्ययी भाव समास है। इसका अगर हम इसका विग्रह करें तो ये होगा बाहरी मुख वाला या सबसे घुलने मिलने वाला, ठीक है, जिसका पूर्व पद अव्यय तथा प्रधान होता है वो अव्ययी भाव समास हमारे कहलाते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास की साहित्यिक भाषा है क्या? ब्रजभाषा, अवधी, भोजपुरी या फिर मैथिली? देखिए राइट आंसर होगा ए, सूरदास जो है वो ब्रजभाषा के कवि हैं और ये भक्तिकालीन कृष्ण काव्य के भी के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। इनकी कुछ रचनाएँ हैं वो नोट कर लीजिए, बहुत पूछी जाती हैं, जैसे कि सूरसावली, साहित्य लहरी, ये सब ब्रजभाषा में लिखी हुई हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी हैं। नेक्स्ट है, महाकाव्य में वर्णन होता है मानव जीवन के बृहत और व्यापक चित्र का, मानव जीवन के सूक्ष्म पक्ष का चित्रण, मानव जीवन के एकांकी पक्ष का चित्रण या फिर मानवेतर जीवन के बृहद पक्ष का चित्रण। बताइए। देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, मानव जीवन के बृहद और व्यापक चित्र का, व्यापक चित्रण का यहाँ पे वर्णन किया जाता है महाकाव्य के अंदर। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, काली मिर्च में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व या फिर बहुव्रीहि। देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए कर्मधारय। अगर हम इसका समास विग्रह करेंगे तो वो हो जाएगा हमारा काली है जो मिर्च, ठीक है। तो यहाँ पर जो समास है वो है हमारा कर्मधारय समास, ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, उर्वशी किसकी काव्य कृति है? अज्ञेय की, सुमित्रा नंदन पंत की, रामधारी सिंह दिनकर की या फिर कुंवर नारायण की।
देखिए उर्वशी बात करें तो ये रामधारी सिंह दिनकर की है, जो कि 1961 में प्रकाशित हुई थी। उर्वशी और पुरुरवा के प्राचीन आख्यान को एक नए अर्थ में जोड़ना चाहा है। उर्वशी वीर रस का प्रधान रचना है, तो ये भी पूछा जा सकता है इस बार की उर्वशी में कौन सा रस है, तो उसमें वीर रस की प्रधानता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट है, संन्यासी का पर्यायवाची क्या होगा? ढोंगी, बाबा, वृद्धा या फिर डंडी। देखिए संन्यासी की पर्यायवाची शब्द की बात की गई है, आंसर करिए जल्दी जल्दी। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, डंडी, ठीक है। अगर इसके और भी बात करें पर्यायवाची शब्द की तो वैरागी, विरत, परिव्राजक ये शब्द इसके हैं। नेक्स्ट है, अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या है? जुगुप्सा, विस्मय, भय या फिर उत्साह। देखिए अद्भुत रथ का स्थायी भाव है विस्मय, ठीक है। विस्मय हो गया। अब स्थायी भाव की टोटल आप संख्या नोट कर लीजिए, ये भी पूछी जा सकती है। टोटल नौ भाव होते हैं हमारे, जैसे कि रति हो गया, ह्रास हो गया, शोक हो गया, क्रोध हो गया, उत्साह, भय, जुगुप्सा, विस्मय, निर्वेद, ठीक है। जिसमें अद्भुत रस का स्थायी भाव मैंने आपको बता ही दिया है, विस्मय है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कवि भक्तिकाल का नहीं है? ईश्वरदास, नाभादास, मतीराम या फिर रहीम, बताइए। देखिए सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, भक्तिकाल का नहीं है मतीराम, जबकि ईश्वरदास, नाभादास, रहीम ये सभी हमारे भक्त भक्ति काल के हैं। और जो यहाँ पर हम बात करें मतीराम की तो ये भी नोट कर लीजिए, ये हमारे रीतिकालीन कवि हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य हमें चयन करना है। मैं आज विद्यालय नहीं जाऊंगा, बच्चों को काट कर फल खिला दो, वह सुंदर दृश्य है, वह अत्यंत बुद्धिमान और बलशाली है। देखिए यहाँ पर बात करें अशुद्ध की तो ऑप्शन बी हो जाएगा, बच्चों को काट कर फल खिला दो। अब यहाँ पे देखिए मीनिंग गलत निकल रहा है, पहले बच्चों को काटना है या फल को काटना है, ये भी यहाँ पे समझ नहीं आ रहा। बच्चों को काट कर फिर उन्हें फल खिलाने हैं, ये तो गलत हो गया ना मीनिंग। यहाँ पर आना चाहिए बच्चों को फल काट कर खिला दो, तो यहाँ पे काटना क्या हो जाएगा, फल, और यहाँ से मीनिंग निकल रहा है बच्चों को काट दो, ठीक है। तो ये गलत है, अशुद्ध है ये, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कारवां किस विधा की रचना है? नाटक, कहानी, उपन्यास या फिर एकांकी।
देखिए यहाँ पे बात करें कारवां की, तो ये भुवनेश्वर की एकांकी विधा की रचना है और ये हमारी स्टार्ट हुई थी या फिर आप इन्हें बात करें प्रकाशित कब हुई थी, तो ये हुई थी 1935 में। तो ये एक एकांकी रचना है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य बताना है। उत्तर देने का यह ढंग ठीक नहीं है। उसे गर्व है कि वह उच्च कुल में पैदा हुआ। दवा लो और बुखार कम हो जाएगा। यह बात सभी को स्वीकार्य है। बताइए। देखिए संयुक्त वाक्य वो होते हैं जिसमें दो वाक्यों को जोड़ा जाता है। अब आप देखिए दो वाक्य कौन से हैं जिनको आपस में जोड़ा गया है और मीनिंग एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। देखिए राइट आंसर हो जाएगा सी, दवा लो और बुखार कम हो जाए, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और यहाँ पे और जो है ये शब्द दो वाक्यों को जोड़ रहा है। दवा लो अलग है और बुखार कम हो जाएगा अलग वाक्य है, और लगा दिया तो दोनों आपस में जुड़ गए। नेक्स्ट है, कंजूसी से धन व्यय करने वाला, मसरण, मितव्ययी, अल्पव्ययी, कृपण। देखिए कंजूसी से धन व्यय करता है उसको बोलते हैं मितव्ययी, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विशेषणों की विशेषता बताने वाले शब्द कहलाते हैं। विशेष्य, क्रिया विशेषण, प्रविशेषण या फिर सार्वनामिक विशेषण। बताइए क्या होगा। देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सी सॉरी प्रविशेषण। ये विशेषणों की विशेषता बता रहे हैं। जबकि अदर वर्ड्स पर जाएं जैसे कि क्रिया विशेषण, ये क्रिया की विशेषता बताते हैं, ये सर्वनाम में सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। विशेष्य की बात करें तो देखिए जबकि विशेषण जिसकी विशेषता बताए, विशेषण जिसकी विशेषता बताए उसे विशेष्य कहते हैं। जैसे कि रोहित बहुत तेज दौड़ता है, रोहित की यहाँ पे विशेषता बताई जा रही है, ठीक है, तो ये विशेष्य है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी विशेषणों की विशेषता बताने वाले को कहते हैं। तो ये था हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी का हिंदी का प्रीवियस पेपर। होप आपको यहाँ पे एक आइडिया लग गया होगा कि किस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसी हिसाब से अपनी तैयारी करिएगा और पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अभी आपके पास दो महीने हैं, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। हमने बहुत सारे प्रैक्टिस सेट करा दिए हैं, अगर आप ये सारे प्रैक्टिस सेट भी अच्छे से कर लेते हैं तो आप इजीली क्लियर कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो टेलीग्राम ग्रुप पर आप पर्सनली मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ये शेयर कीजिए जिससे कि उनको भी हेल्प मिले। और वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।